हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस वीडियो में, जिसमें हम लोग आप सभी लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं Basic Mathematics का। जी हाँ, स्टैंडर्ड भी आने वाला है, लेकिन सबसे पहले है आप लोगों के लिए Basic Mathematics का टर्म वन का सैंपल पेपर का complete solution. Section A B C के सारे के सारे सवाल आप लोगों को बेहद ही ट्रिक्स के साथ, कैसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करके, कैसे ऑप्शंस के साथ खेल करके आंसर लेकर के आना है, ये हर एक बात मैंने आप लोगों को इस वीडियो में समझाई है। और इसी के साथ कुछ कॉन्सेप्ट्स भी थे जो आपको जरूरी थे, ऑन द स्पॉट क्वेश्चंस के साथ वो भी समझाए हैं। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, तो वीडियो को देखना शुरू करिए। एंड हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि आप लोगों के लिए Science, Maths, इन सभी की वीडियोस जल्दी आने वाली हैं। पूरा का पूरा सैंपल पेपर सॉल्व होने वाला है। सो मिलता हूं आप सभी लोगों से वीडियो में। चलिए, सो चलिए एवरीवन, हम लोग शुरू करते हैं सेक्शन ए। और यहां पर हम लोगों को 20 क्वेश्चन मिलने वाले हैं और 20 में से हमें कोई से भी 16 क्वेश्चन करने हैं। लेकिन इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आप सभी लोगों से 20 के 20 क्वेश्चन, और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हर एक सवाल को किस तरीके से सॉल्व करना है, कैसे ऑप्शन से पता लगाना है कि आंसर क्या आएगा, क्या तरीके हो सकते हैं शॉर्टकट, ये सारे के सारे चीजें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एक एक करके हर एक सवाल को डिस्कस करूंगा। सो मेक श्योर आप लोग अपना ध्यान यहीं पर बनाए रहें। बहुत अच्छे तरीके से समझना है तो पेन और पेपर लेकर के बैठे, तभी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। सो अगर चैंप बनना है तो जल्दी से शुरू करते हैं। सो आइए जरा, सबसे पहले हम लोग पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है हम लोगों से? पहला क्वेश्चन बच्चों हमसे कहता है कि a box contains card number numbered. देखिए एक डब्बा है जिसके अंदर 6 से लेकर के 50 तक, मतलब कार्ड्स थे मेरे पास, मैंने उन कार्ड्स पर एक पे लिख दिया 6, फिर एक पे लिख दिया 7, 8, 9, 10, ऐसे मैंने 6 से 50 तक लिख दिया और एक डब्बे में वो सारी चीज़ें डाल दी। वो पर खेलते थे सोलह पर्ची धप और पद, अलग अलग नाम होते हैं, मतलब अलग अलग जगह पे इसके। तो अगर इस तरीके से है तो सबसे पहले तो ये हो गया कि एक बॉक्स में इतना रखा है, ठीक है। अ कार्ड इज ड्रॉन, फिर पता है क्या हुआ, आपके आंखों में पट्टी लगा दी या फिर आपसे बोला कि बस ऐसे ही बस जाओ और जा करके उसमें से बस एक कार्ड निकाल लो, ऐसा करने के लिए बोला आपसे। आपने बोला ठीक है कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उन्होंने बोला कि the probability that the drawn card has numbered which is perfect square like 4 9। मैं आपको एक बात बताऊं, सबसे पहली बात तो उन्होंने सबसे बड़ा झांसा जो दिया है ना तुम्हें, वो ये 4 लिख करके दिया है। 4 लिखते ही बच्चा सोचेगा 4 भी तो एक परफेक्ट स्क्वायर होता है, वो इसमें इंक्लूड कर देगा, वो नहीं होना है, क्योंकि गिनती ही आपकी कहां से शुरू हो रही है, 6 7 8 9 और ऐसे चलते चलते कहां तक जा रही है, 50 तक जा रही है। अब इस बीच में आने वाले परफेक्ट स्क्वायर कौन कौन से हो सकते हैं, तो इस बीच में आने वाले परफेक्ट स्क्वायर होते हैं बच्चों, अगर मैं परफेक्ट स्क्वायर की आप लोगों से बात करूं तो वो होते हैं हमारे पास जैसे कि नाइन हो गया, क्योंकि छः से बड़े ही चाहिए, और जैसे कि क्योंकि नाइन का अगर आप देखिए किसका परफेक्ट स्क्वायर है, वो तीन का है, क्योंकि हमें पता है ये तीन का स्क्वायर होता है। अगर मैं बात करूं सोलह तो ये किसका है बच्चों, परफेक्ट रूट हो रहा है इसका, स्क्वायर रूट हो रहा है इसका, ठीक है ना, स्क्वायर लाइक तो चार का होता है ये। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर तो पच्चीस की बात कर सकते हैं जो कि क्या होता है, पाँच का होता है। बात करें तो छत्तीस की कर सकते हैं जो कि छः का होता है। बात करें तो हम लोग उनचास की कर सकते हैं जो कि सात का होता है। ये कुछ ऐसे नंबर्स हैं, ये जैसे कि नौ हो गया, सोलह हो गया, पच्चीस हो गया, छत्तीस हो गया, उनचास हो गया, जो कि इसके अंदर डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे। तो अब उनकी प्रोबेबिलिटी बतानी है। अब प्रोबेबिलिटी बताने का एक बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है बच्चों, वो होता है कि फेवरेबल, फेवरेबल अपॉन में हम लिख देते हैं टोटल। क्या कर देते हैं, फेवरेबल जो मेरे फेवर में, और अपॉन में लिख देते हैं हम टोटल। तो इसका मतलब क्या हो गया, टोटल। देखो टोटल का मतलब क्या हुआ, टोटल का मतलब है कि कितने कार्ड निकाल, कि, कितने कार्ड है टोटल, कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, कितने कार्ड हैं इसके अंदर। भाई एक से लेकर पचास तक तो पचास गिनती होती है, और एक से लेकर पांच तक इसमें है नहीं, तो इसके अंदर टोटल कार्ड कितने होंगे, फोर्टी फाइव होंगे। बहुत ही सिंपल है, देख लो फोर्टी फाइव कार्ड होंगे, है ना, छह से लेकर पचास तक। अब तुम्हारे फेवर में क्या है, तुम्हारे फेवर में वो है जिसका स्क्वायर रूट परफेक्ट हो, जिसका स्क्वायर रूट परफेक्ट हो, तो वो कौन कौन से हैं, नौ है, सोलह है, पच्चीस है, छत्तीस है, उनचास है। तो इनमें से कोई भी एक आएगा। इसी की तो प्रोबेबिलिटी बोल पूछ रहे हैं ना कि इनकी प्रोबेबिलिटी क्या है, तो यही तो तुम्हारे फेवर में हुए। तो कितने हैं तुम्हारे फेवर में, एक दो तीन चार पांच, तो तुमने तुम्हारे फेवर वाले केस कितने लिख दिए, पांच। क्या पांच अपॉन में पैंतालीस दे रखा है कहीं? नहीं दे रखा। अच्छा इसे सिंप्लीफाई कर देते हैं, वन अपॉन में नाइन। क्या ऐसी तस्वीर कहीं दे रखी है? बिल्कुल दे रखी है। तो क्या मेरा डी आंसर है सर? बिल्कुल बेटा, आपका जो है वो डी आंसर यहां पर दे रखा है, जरा देख लो यहां पर। इसी कॉन्सेप्ट, ऐसे ही कॉन्सेप्ट समझते चलना है, जैसे अभी अभी तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ में आया, बड़ा ही आसान सा कॉन्सेप्ट था कि फेवरेबल अपॉन में टोटल, टोटल पता लगा लिया, फेवर कितने में होंगे, कितने हमारे फेवर में आ रहे हैं वो पता लगा लिया, बात खत्म हो गई। बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ बच्चों। अगला सवाल क्या कहता है, वो कहता है कि if a circle of diameter forty two, जैसे जैसे जो डिटेल्स मिलते चली जा रही हैं उन डिटेल्स को यहाँ पर लिखते चले जाएंगे अपन लोग। जैसे कि उसने बोला कि डायमीटर कितना है आपके पास, फोर्टी टू सेंटीमीटर। अब जैसे ही डायमीटर की बात होती है ना, तुरंत के तुरंत यहाँ बोल लिया करो कि रेडियस कितना हो जाएगा, डायमीटर का डिवाइड बाय टू, यानी कि इक्कीस सेंटीमीटर हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखें। मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूं बच्चों, मैं ऐसा इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप लोगों को ही बता रहा हूं कि जब पेपर कर रहे हो तो जैसे ही डायमीटर मिला है तुरंत के तुरंत क्या कर दो, उसका रेडियस करके लिख दो, क्योंकि मैक्सिममली आपको डायमीटर की नहीं रेडियस की ही जरूरत पड़ती है। रीजन है इसके पीछे का ये, ठीक है। If an, uh, arc subtend an angle sixty degree, ठीक है, एंगल कितना बन रहा है सिक्सटी डिग्री, यानी कि इमेज तुम्हारे दिमाग में ये वाली बननी चाहिए कि इधर से ना ऐसे कुछ साठ डिग्री यहाँ पर बन रहा होगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद बोलते हैं कि पाई को आपको ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है, मैंने कहा ठीक है, मुझे पहले से ही पता था ये, ठीक है। तो उसके बाद then the length of arc, यानी कि ये इसकी, इसकी लेंथ पूछ रहे हैं, इसकी लेंथ पूछ रहे हैं। अब मुझे एक बात बताओ, अगर तुम्हें इसकी लेंथ चाहिए होगी बच्चों, तो क्या तुम लोगों को एक बहुत सिंपल सा काम नहीं करना होगा? क्या तुम्हें लेंथ ऑफ आर्क, अगर मैं आपसे बोलूँ लेंथ ऑफ आर्क के बारे में अगर मैं तुमसे बात करूँ, तो लेंथ ऑफ आर्क बच्चों होती कितनी है? लेंथ ऑफ आर्क का मतलब होता है कि आपको यहाँ पर जितना भी एंगल दिया हो वो लिखें, नीचे 360 लिख दें, और जितनी भी आपकी लेंथ मतलब पैरामीटर आ रहा था या सरकमफेरेंस आ रहा था वो लिखते हैं टू पाई आर. अब देख लो यहाँ पर रेडियस की जरूरत पड़ी नहीं पड़ी, और तुमने पहले से ही निकाल के रख रखी थी, ईजी हो गया। अब देखो यहाँ पर बस जस्ट कुछ नहीं करना, फॉर्मूला पुट, आंसर आ गया। थीटा की जगह पे क्या लिख दूंगा बच्चों, सिक्सटी अपॉन में थ्री सिक्सटी, ठीक है, इंटू में टू की जगह टू लिख दिया, पाई की जगह कितना लिख दूंगा twenty two by seven, R की जगह कितना लिख दूंगा ट्वेंटी वन। इससे इसे कैंसिल किया तो यहाँ छः आ गया, ठीक है बच्चों, इससे इसे कैंसिल किया यहाँ पर कितना आ गया बच्चों, तीन आ गया। सात से इसे कैंसिल करूंगा कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। फिर उसके बाद इस तीन से वाला तीन चला गया तो बचा कितना, सिर्फ बाईस, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा बाईस सेंटीमीटर। क्या बाईस कहीं पर दे रखा है? बिल्कुल दे रखा है। तो क्या सर मेरा आंसर सी हो गया? जी बच्चों बिल्कुल, आपका आंसर जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी लोग, यहाँ पर आपका आंसर हो गया सी। कितना इजी हो रहा है ये, है ना। इसी तरीके से सारे सवाल करवाऊंगा और कॉन्सेप्ट आपको क्रिस्टल क्लियर करके ही मानूंगा। आओ जरा बात करते हैं एक और सवाल के बारे में। एक और सवाल क्या कहता है, कहता है बच्चों कि if sine theta is equals to में एक्स, ध्यान से सुनते हैं कि साइन थीटा जो है वो क्या दे रखा है, एक्स दे रखा है। मैंने कहा ठीक है। कहते हैं कि सेक थीटा जो है वो कितना दे रखा है, वाई दे रखा है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। फिर पूछते हैं मेरे से टेन थीटा बता दो क्या होगा। मैंने बोला कि जो कि मुझे इंफॉर्मेशन दे रखी है क्या वो मेरी मदद कुछ कर सकती है। तो मैंने साइन देखा और सेक देखते ही आपके दिमाग में जरूर इसका चचेरा भाई आता होगा कॉस आता है। तो जब ऐसा आता है तो तुम्हारे दिमाग में एक ही फंडा घूमना चाहिए कि यार टेन थीटा जो होता था वो तो साइन थीटा अपॉन में क्या होता था, वो तो कॉस थीटा होता था। मैंने कहा ऑब्वियसली होता था। अब क्या कर सकते हैं हम लोग, अब हम लोग एक काम और कर सकते हैं इसमें कि ये tan theta is equals to में क्या होता है, साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा होता है। जब ऐसा होता है, जब बच्चों ऐसा होता है तो इसका मतलब साइन की जगह पर तो मैं डायरेक्टली एक्स लिख सकता हूं। एवरीवन, सारे बच्चे मेरी बात को मानेंगे, साइन की जगह पर तो डायरेक्टली लिख सकता हूं। लेकिन बच्चों कॉस को क्या लिख सकता हूं, जरा देखना ध्यान से, यहां पर देखना जरा यहां से, इसको कॉस को क्या लिख सकते हैं हम लोग, वन अपॉन कॉस लिख सकते हैं, सॉरी सेक को हम लोग क्या लिख सकते हैं, one upon cos is equals to में वाई। और ये भी तो क्या लिखा हुआ है, अपॉन में कॉस ही तो लिखा है, जरा देखो इसे चेक कर लो। देखो अब ये कॉस को लिखे रहने देते हैं, क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता बच्चों, एक्स इंटू में वन अपॉन में कॉस थीटा। तो देखो वन अपॉन में कॉस थीटा को क्या लिख सकता हूँ, वाई, यानी कितना हो जाएगा एक्स इंटू में वाई। क्या कहीं पर ऐसी तस्वीर दिख रही है?
जरा तस्वीर से तू लो, निकाल दिया हमने। तो तस्वीर बिल्कुल x इंटू वाई वाली ही मिली और हम लोगों ने इसको सॉल्व भी कर दिया बच्चों। तो इसका मतलब सर इसका आंसर जो आना चाहिए वो तो ए आना चाहिए। मैंने कहा बेटा यहाँ देख लो क्या ए आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है सर, बात खत्म हो गई। चलिए बच्चों तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। सारे सवाल एकदम क्लियर है। अगला सवाल क्या कहता है? अगला सवाल भी बेहद ही बेहद ही चुम्मेश्वरी सवाल कहता है, the pair of linear equations y is equals to zero and y is equals to minus five has one solution, two solution, infinite solution और नो सोल्यूशन। तो क्या होगा मैं बताता हूं आप लोगों को क्या होगा। एक बात बताइए, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि y is equals to zero का मतलब क्या होता है। Y is equals to zero का मतलब यहां पर सिर्फ यही एक कॉन्सेप्ट है, y is equals to zero का मतलब होता है हम x axis की बात कर रहे हैं। यही क्या हो जाएगा बच्चों आपका y is equals to में जीरो, क्योंकि x axis पर y की हर वैल्यू आपको जीरो ही मिलनी है। जब ऐसा हो गया, इसके बाद वो कहते हैं कि y is equals to minus y is equals to minus five, तो एक दो तीन चार पाँच, देख लीजिए यहाँ पर ये चीज यहाँ गई और ये चीज यहाँ गई, ये आपकी क्या लाइन बन गई, ये लाइन बन गई y is equals to minus five. अब मुझे बताइए ये y is equals to zero है, ये y is equals to minus five है, क्या ये दोनों लाइनें पैरेलल नहीं हो गई? बताओ जी, पैरेलल नहीं हो गई? और जब ये दोनों लाइनें बच्चों पैरेलल हो गई तो क्या ये कभी मिलेंगी? ऐसे करेंगी? नहीं करेंगी। जब ये ऐसे नहीं करेंगी इसका मतलब कोई आंसर ही नहीं आएगा, कोई सोल्यूशन ही नहीं निकलता, क्योंकि कोई इंटरसेक्टिंग पॉइंट ही नहीं है। तो हो गया ना हल। इसका मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि इससे तो देख के ही पता चल रहा है इसका क्या है बच्चों, नो सॉल्यूशन। क्या ये बात समझ में आई सबके? तो आंसर क्या होना चाहिए सर? फिर तो फिर तो आंसर सर डी ही होना चाहिए इसका। सो इसका मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि इसका आंसर कितना आ रहा है बच्चों, डी। क्लियर हुई बात? देखो कितने इजी इजी से कॉन्सेप्ट हैं और कितने आराम से सारे सवाल हो पा रहे हैं। चलिए बच्चों तो आगे की तरफ बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। कहते हैं कि एक फेयर डाई है, गोरा डाई है नहीं, मतलब फेयर का मतलब है कि उसमें सारी चीजें हैं, सिक्स फेसेस हैं और एक से लेकर छह तक उसमें नंबरिंग दे रखी है, इस तरीके की चीजें हैं उसमें, ठीक है। थ्रोन वंस, एक बार फेंका हमने, वो कहते हैं कि प्रोबेबिलिटी बताइए इवन कंपोजिट नंबर की। अब यहां पर खेल गया वो, तो वो बोल रहे हैं कि इवन कंपोजिट नंबर। अब देखिए कंपोजिट सबसे पहले तो देखिए आपके पास वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। अगर हम लोग प्रोबेबिलिटी की बच्चों बात करते हैं तो प्रोबेबिलिटी का एक ही फॉर्मूला होता है, वो होता है टोटल अपॉन में फेवरेबल होता है एवरीवन। तो टोटल तो भाई देखिए छह आउटपुट आ सकते हैं, टोटल तो छह आउटपुट आ सकते हैं, लेकिन मेरा फेवर, मेरा फेवर कौन करेगा, देखता हूं अभी हम मेरा फेवर कौन करेगा। देखिए ये तो प्राइम हो गया, ये भी क्या हो गया बच्चों, प्राइम हो गया। ये तो कुछ भी नहीं होता, ये तो कुछ भी नहीं होता, ना प्राइम ना फिर कंपोजिट होता, तो ये तो अपनी रेस से गया। ये देखिए, ये एक इवन, ये एक इवन कंपोजिट है। इसकी बात करें तो ये अगेन ये फिर से प्राइम है। अगर इसकी बात करें बच्चों तो ये क्या है, एक इवन कंपोजिट है, है ना बच्चों, समझ गए? क्योंकि ये खुद से, खुद से और वन के अलावा भी किसी और से हो रहा है। वो किससे हो रहा है, टू से हो रहा है। दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए, इसका मतलब कंपोजिट हो गया, और टू से डिविजिबल है इसलिए इवन हो गया। यहाँ पर भी सेम सिनेरियो है। तो यानी कि दो नंबर ऐसे हैं जो मेरे फेवर में आएंगे यहाँ पर, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, इवन कंपोजिट नंबर। तो ये दो नंबर दिख रहे हैं मुझे, मैंने यहाँ पे कितने नंबर आ रहे हैं मेरे फेवर में, दो। तो अगर मैं इसे कैंसिल आउट करता हूँ यानी सिंप्लीफाई करता हूँ तो वन बाई थ्री आ रहा है। क्या ऐसी तस्वीर कहीं दिख रही है? बिल्कुल दिख रही है सर, बी पे दिख रही है। कितना, अरे सर जी मजा ही आ गया बिल्कुल, है बिल्कुल ही मजा आ रहा है। बिल्कुल इसी तरीके के सवाल आप लोगों को देखने के लिए मिल रहे हैं। देख लीजिए बीस का जवाब आ रहा है। सो इसका मतलब सर ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। बढ़े आगे? जी सर बिल्कुल बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल, अगला सवाल कहते हैं कि आठ chair, eight chair and five table, ठीक है, ये कितने रुपए की मिल रही है? दस हजार पांच सौ की। फिर पांच चेयर और तीन टेबल कितने रुपए की मिल रही है? छह हजार चार सौ पचास की। तो पूछ रहे हैं चेयर का रेट बता दीजिए। मैंने कहा बिल्कुल बता देंगे। अब एक बात सुनिए मेरी, अगर हम लोग बात करें तो चेयर को हम लोग क्या मान सकते हैं बच्चों? चेयर को थोड़ी देर के लिए हम लोग एक्स मान लेते हैं। इसमें प्रेजेंटेशन की जरूरत नहीं है आप लोगों को ज्यादा, क्योंकि आपको सिर्फ जस्ट ओ एम आर भर के आनी है, ठीक है ना। तो इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं बच्चों, हम लोग चेयर को मानने वाले हैं एक्स एंड टेबल को, आपका जो टेबल है इसको मानने वाले हैं अब हम लोग यहाँ पर क्या, इस, इस चीज को मानने वाले हैं हम लोग, टेबल को मानने वाले हैं हम लोग यहाँ पर वाई। सो अब एक बात बताइए भाई, अगर आप लोग कॉस्ट ऑफ, कॉस्ट ऑफ एक्चुअल में हम लोग कॉस्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, चेयर की cost one, one chair cost, cost of one chair and यहाँ पर भी लिख देते हैं cost of one, one table, cost of one chair and cost of one table हम लोग यहाँ पर एक्स लिख देते हैं। लेकिन एक्चुअल में खरीदे कितने गए? अगर आप लोग पहले सिनेरियो की बात करें तो यहाँ पर आठ चेयर खरीदी गई, यानी कि एट एक्स हो गया। भाई अगर एक का प्राइस एक्स है तो आठ का कितना होगा, एट एक्स होगा। और पांच टेबल प्लस में कर देंगे, पांच टेबल भी खरीदी गई, तो अगर एक टेबल का प्राइस बच्चों वाई है तो पांच टेबल का प्राइस बच्चों कितना होगा, तो फाइव वाई नहीं होगा क्या होगा? ठीक है जी। सो इसका टोटल कितना आ रहा है, दस हजार पांच सौ आ रहा है। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। फिर कहते हैं कि पांच टेबल, पांच चेयर और तीन टेबल, ये कितने का बता रहे हैं, छह हजार चार सौ पचास का बता रहे हैं।
कहते हैं मुझसे कि आ, मुझे सिर्फ चेयर का आ, चेयर का एक चेयर का प्राइस बता दीजिए। मैंने कहा ठीक है, इसका मतलब मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो वाई से मुझे कोई ज़्यादा मतलब है नहीं, यहाँ पर मुझे वाई से कोई मतलब नहीं है। तो इसका मतलब मैं जो मैंने थर्ड चैप्टर में लीनियर इक्वेशन में कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है कि दो इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना होता है, उसका उसका हेल्प लेकर के मैं वाई को इसमें से हटा सकता हूँ। कैसे? इन दोनों के कॉफिशिएंट को सेम कर देते हैं। कैसे सेम करोगे? इस पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे तीन से, इस पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच से। तीन से इसे करेंगे तो यहाँ पंद्रह आ जाएगा और पाँच से इसे करेंगे तो यहाँ पंद्रह आ जाएगा और दोनों को माइनस कर देंगे। आइए जरा करके देखते हैं इसे। अगर तीन से इसे कर दूंगा तो यहाँ आ जाएगा बच्चों कितना, चौबीस एक्स, यहाँ कितना आ जाएगा पंद्रह वाई, और यहाँ पर कितना आ जाएगा जीरो जीरो पंद्रह और यहाँ आ जाएगा तीन, इकहत्तर हज़ार पाँच सौ आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ कितना आ जाएगा, और पाँच से करूँगा बच्चों तो यहाँ आ जाएगा पच्चीस एक्स, कितना मिलेगा मुझे यहाँ पे पच्चीस एक्स मिलेगा यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह वाई, और यहाँ कितना मिल जाएगा बच्चों, यहाँ पर जीरो पाँच दो यहाँ चला गया तो दो, दो यहाँ चला गया तो बत्तीस, तो यहाँ आ जाएगा मुझे कितना मिल जाएगा बच्चों बत्तीस हज़ार बत्तीस हज़ार दो सौ पचास। अब अगर हम लोग इसे बच्चों माइनस करेंगे तो माइनस करने पे क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये भी नेगेटिव हो जाएगा। अब जरा देखिएगा, ये चीज़ तो गायब हो गई पूरी पूरी, यहाँ बचा माइनस का एक्स, और अब इन दोनों का सब्ट्रैक्शन होगा। अगर बच्चों इन दोनों का देखिए बड़े वाले में से छोटा वाला माइनस हो रहा है तो यहाँ पे नेगेटिव आंसर आएगा, लेकिन अब अभी हम लोग यहाँ से सही से कर लेते हैं इसे, इकतीस हज़ार पाँच सौ, तो यहाँ पाँच, यहाँ पर भी पाँच आ जाएगा, पाँच में जीरो गए, फिर यहाँ बारह में से पाँच गए तो यहाँ सात बचेगा और सात सौ पचास आ गया यहाँ पर जवाब। तो सात सौ पचास यहाँ पर आ जाएगा, वो भी माइनस का, माइनस से माइनस गया तो यानी कि x की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई सात सौ पचास, यानी कि एक चेयर की वैल्यू, क्योंकि हम लोगों ने x को क्या माना था, एक चेयर की वैल्यू, मतलब कि एक चेयर की पूरी कॉस्ट जो थी उसको माना था हमने x, और क्योंकि हमसे चेयर ही बोला था तो हमने चेयर की वैल्यू ही निकाल दी। अब आप में से कोई बच्चा ये मत करना कि इसकी भी वैल्यू निकाल दो, मतलब कि टेबल की भी वैल्यू निकाल दो। क्यों? क्योंकि उन लोगों को आपसे कोई हमदर्दी नहीं है, वो लोग डायरेक्टली आपका आंसर चेक करेंगे। तो आप लोग भी कोशिश करना डायरेक्टली आंसर के ऊपर अप्रोच करो। तो कितना आ, कितने रुपए की आ गई एक चेयर? एक चेयर आ गई सात सौ पचास की, तो सात सौ पचास कहीं दे रखा है? बिल्कुल दे रखा है। A option is the correct answer. तो देख लेते हैं जरा यहाँ पर क्या ए ऑप्शन करेक्ट है। बिल्कुल A option is the correct answer. ठीक है बच्चों, चलिए जरा बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। ये क्वेश्चन क्या कहता है हमसे? ये क्वेश्चन बच्चों हमसे कहता है कि अगर कॉस थीटा प्लस में cos square theta is equals to one है तो आप हमें बता दीजिए कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में साइन की पावर फोर थीटा ये कितना होगा। मैंने बोला मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं बहुत आराम से बताऊंगा। कैसे बताता हूं मैं? मैं बताता हूं कि जो चीज मुझे क्वेश्चन में दी हुई होती है मैं उसी चीज को यूज करता हूं। अब मैं उस चीज को यूज कैसे करता हूं, इस चीज को देखते हैं। अगर आप लोग यहां पर देखेंगे तो आपको दे रखा है कॉस थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा बच्चों, है ना। डराने की कोशिश करेगा, धमकाने की कोशिश करेगा, लेकिन अपन लोग भाई सबको डरने वाले नहीं। तो यहां पर इक्वल टू वन दे रखा है। एक बात बताओ, अगर कॉस स्क्वायर को वहां भेज दूं, अगर कॉस स्क्वायर को वहां भेज दूं तो वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। बच्चों एक बात बताओ, वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है? अब तो तुम हंस गए होगे। तो अब ये तुम कह सकते हो कि cos theta is equals to में कितना आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। ओ हो सर मजा आ गया, यानी कि सर मैं साइन स्क्वायर की जगह पे कॉस थीटा लिख सकता हूं। एब्सोल्युटली। एक तो ये चीज हो गई। दूसरी बात, अगर आपने स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दी, क्या कर दी बच्चों, अगर आप लोगों ने स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दी तो यहां कितना आ जाएगा, cos square theta is equals to में यहां पर आ जाएगा साइन की पावर फोर थीटा, क्योंकि स्क्वायर करोगे तो उसकी पावर एक है तो दो हो जाएगी, या दो है तो चार हो जाएगी। तो इसका मतलब सर साइन की पावर अगर चार हुई तो मैं उसकी जगह स्क्वायर लिख सकता हूं। अरे हाँ सर, तो इसका मतलब सर यहां पर जो मैंने लिख रखा था, इसका मतलब तो ये हो गया कि साइन स्क्वायर की जगह कॉस थीटा लिख सकता हूं, समझ रहे हो। और देखो यहां पर साइन की पावर फोर थी तो उसकी जगह क्या लिख सकता हूं मैं, कॉस स्क्वायर लिख सकता हूं, और दोनों के बीच में प्लस आ रहा है तो ये लिख सकता हूं। और रे, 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 ऐसी तस्वीर तो क्वेश्चन में ही दी थी, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, वन। यानी कि इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है बच्चों, वन। सॉल्व हो गया। कितना मजेदार था ये। अगर आ, तुम चौंक गए हो तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके जरूर देखना, ठीक है ना। बड़ा ईजी सा सवाल है ये, ठीक है ना, अपन लोगों ने कर दिया, लेकिन ये तो आंसर वन ही आ रहा है, तो इसका मतलब C is the correct answer. Clear है बच्चों? चलिए तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हमारा क्या कहता है, सी आंसर है, देख लो भाई, सी ही आंसर है इसका, ठीक है ना। ओके चलिए जरा बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। कहते हैं कि डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस, बोल रहे हैं कि द डेसिमल रिप्रेजेंटेशन क्या होगी, टर्मिनेटिंग होगी, नॉन टर्मिनेटिंग होगी, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगी, या फिर नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होगी। अब मैं आप लोगों को एक बात बताऊं, सिर्फ जस्ट मैं यहां पे करना चाहूंगा हैशटैग कॉन्सेप्ट, हम लोगों का हैशटैग कॉन्सेप्ट हो जाए बच्चों। तो हैशटैग कॉन्सेप्ट क्या कहता है, हैशटैग कॉन्सेप्ट कहता है कि अगर अपॉन में आपके पास दो और पांच ये दोनों फैक्टर मिल रहे हैं, इन दोनों के अलावा कोई और नहीं चाहिए, तो दो और पांच ये दोनों के दोनों ही अगर आप लोगों को मिल रहे हैं, इसका मतलब क्या होने वाला है कि ये जो चीज है ये टर्मिनेट होने वाली है। ये क्या होने वाली है बच्चों, टर्मिनेट होने वाली है। यानी कि जो भी डेसिमल आएगा वो टर्मिनेटिंग फॉर्म में होगा, मतलब वो टर्मिनेट होगा, रुक जाएगा, ठीक है जी। तो इसका मतलब देखिए जरा यहां पर नीचे दो और पांच के अलावा कुछ और दे रखा है, नहीं दे रखा, तो इसका मतलब जाहिर सी बात है ये क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग हो जाएगा। और दूसरी बात कि कोई पूछे कि कितने डेसिमल के बाद कितने प्लेसेस रहने वाले हैं, तो इसी हैशटैग कॉन्सेप्ट में बता दूं आप लोगों को कि इसकी पावर एम और इसकी पावर एन रख लीजिए, जो भी बड़ा हुआ, चाहे एम बड़ा हुआ या फिर एन बड़ा हुआ या फिर एम और एन दोनों के दोनों बराबर हुए, तो जो कितने नंबर ऑफ प्लेसेस रहेंगे, एम प्लेसेस, जो बड़ा है वो। कितने नंबर ऑफ प्लेसेस रहेंगे, एन प्लेसेस, जो बड़ा है वो। कितने नंबर ऑफ प्लेसेस, एम रख लो या फिर एन रख लो, क्योंकि दोनों के दोनों ही बराबर हैं। यानी कि अगर मान लीजिए कि दो की पावर यहाँ पर तीन दे रखी है, तो इसका मतलब आप बोल सकते हो कि यहाँ पर कुछ भी आ जाए, पॉइंट के बाद एक दो तीन प्लेसेस रहेंगे, तीन प्लेसेस रहेंगे पॉइंट के बाद, तुम ये बात कह सकते हो यहाँ पर, क्योंकि बड़ा कौन है, तीन यहाँ पे बड़ा दिख रहा है, दो नहीं होगा, तीन होगा इसका आंसर, ठीक है ना। और कभी भी देखो नीचे बस देखो टर्मिनेटिंग के लिए आइडेंटिफिकेशन सिग्नल क्या है, सिग्नल, सिग्नल क्या है बच्चों, सिग्नल है कि दो और पांच ही होने चाहिए, और कितने डेसिमल तक चलेगा तो जिसकी पावर हाईएस्ट होगी वही बता देना, बस बात खत्म। तो ये टर्मिनेटिंग होगा, इसका आंसर ए है, हम लोग यहां से चेक भी कर सकते हैं। ओके बच्चों, सो बढ़ते हैं आगे की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल। हमारा अगला सवाल है बच्चों कुछ इस तरीके से, कहते हैं कि एलसीएम बताइए इन दोनों नंबर्स का। अरे यार हलवा वाली चीजें पूछते हो हमसे तुम, हम्म, हलवा वाली चीजें पूछते हो, बिल्कुल भी डरे नहीं हम। क्यों नहीं डरे हम? क्योंकि हमको तो एलसीएम निकालना ही आता है। आइए जरा यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो टू की पावर थ्री इंटू में थ्री की पावर टू, ये एक नंबर दे रखा है भाई। दूसरा नंबर क्या दे रखा है, टू की पावर टू इंटू में थ्री की पावर थ्री। भाई अगर एलसीएम पूछ ले या एचसीएफ भी पूछ ले, देखो मैं दोनों के कॉन्सेप्ट रिवाइज करवा देता हूं। यहां पर कर देते हैं अपन लोग हैशटैग कॉन्सेप्ट कर देते हैं अपना, है ना भाई। एलसीएम बोलता है जो भी नंबर है, वैरायटी बताओ मेरे को, कितनी वैरायटी है तुम्हारे पास, कितनी वैरायटी है, ठीक है ना। तो कितनी वैरायटी है भाई, दो और तीन ही है अपने पास तो। अच्छा बस यही है। तो अच्छा दोनों की हाईएस्ट पावर ले आओ। अच्छा दो की हाईएस्ट पावर कितनी है, तीन, तीन की हाईएस्ट पावर कितनी है, तीन। यानी कि आप लोग यहां पर बोल सकते हैं कि इस तरीके, अरे इसी फॉर्म में दे रखे हैं सारे के सारे। तो लो जी ऐसा कहीं दिख रहा है, यहीं दिख रहा है, लो जी आंसर हो गया सी आंसर। अगर कोई एचसीएफ पूछता तो एचसीएफ कहता है दोनों में देखो क्या क्या कॉमन है, तो मैंने कहा यार दो भी दोनों में है, तीन भी दोनों में है, तो यानी कि दो भी है और तीन भी है। अच्छा सबसे छोटी वाली पावर बताओ, दो की सबसे छोटी वाली पावर दो, तीन की सबसे छोटी वाली पावर दो, तो अगर एचसीएफ पूछता तो ये हो जाता, एलसीएम पूछा तो ये, तो एलसीएम भी पूछा है तो ये वाला आंसर क्या हो गया बच्चों, इसका करेक्ट हो गया। और ये जो इन्होंने ऑप्शन में दे रखा है ये एक्चुअल में क्या है बच्चों, इसका एचसीएफ है। क्या ये बात आप लोग समझे, कितना इजी है। आइए जरा अगले सवाल के बारे में बात करते हैं, उससे पहले दिखा देता हूं कि ये आंसर सी ही आ रहा है। आइए जरा बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। कहता है कि, अ, HCF of two numbers, two numbers is 18 and उनका प्रोडक्ट जो है वो बारह हजार नौ सौ साठ आ रहा है, तो एलसीएम बताओ। इसमें भी बच्चों एक बार हो जाए हैशटैग हैशटैग कॉन्सेप्ट। तो अगर मैं कॉन्सेप्ट की बात करूं, कभी भी जिंदगी में दो नंबर दिए जाएं ए और बी, तो हमेशा याद रखना है कि a इंटू में b is equal to होता है हमेशा इन दोनों का HCF निकाल लो, मतलब HCF of A B into में LCM of A B। तो अब उन्होंने दे क्या रखा है, इन दोनों का प्रोडक्ट दे रखा है, तो प्रोडक्ट कितना है बच्चों 12,960, और HCF भी दे रखा है, बिल्कुल 18 दे रखा है। LCM पूछा है तो लो जी LCM of A B निकाल लो। तो कैसे निकलेंगे, ये यहाँ डिवाइड में जाएगा तो LCM कितना हो जाएगा 12,960 अपॉन में 18 आ जाएगा बच्चों। जब बच्चों आप इसे कैंसिल करेंगे, जैसे मान लीजिए अगर आप 9 के टेबल से इसे कैंसिल करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा 2 आ जाएगा, तो 9 के टेबल से करेंगे तो यहाँ पे 1 आ जाएगा, ठीक है, फिर यहाँ पे चला जाएगा 4 आ जाएगा, 36 फिर से 4 आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा 0। फिर 2 के टेबल से करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 7 2 0, तो 720 आ रहा है, कहीं है, बिल्कुल है। तो सी ऑप्शन जो है अपना बिल्कुल पूरी तरीके से करेक्ट होना चाहिए। यहां पर जो मैंने आप लोगों को हैशटैग कॉन्सेप्ट बताया है ये यहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है कि दो नंबर जब कभी भी दे रखे होंगे तो उन दो नंबर की मल्टीप्लाई और एलसीएम और एचसीएफ की मल्टीप्लाई हमेशा एक दूसरे के बराबर आती है। तो चलिए जरा बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में, और यहां पर देख लेते हैं सी ही आ रहा है, हम गलत हुए कभी कभी नहीं, तो बढ़ते हैं आगे। आइए जरा सो बात करते हैं हमारे इस अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला सवाल हमसे कहता क्या है, अगला सवाल बच्चों हमसे कहता है कि in the figure, in the given figure DE is parallel to BC। ये जो है DE is parallel to BC, कोई दिक्कत नहीं है। Which of the following is true, कौन सी घटना, ये चार घटनाएं दे रखी हैं, कौन सी सच्ची घटना है। तो मैं आप लोगों को एक बात बताता हूं कि जब कभी भी इस तरीके से ये देखिए दो पैरेलल लाइंस दे रखी हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि आपका ए डी ई ये वाला ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल जो है वो सिमिलर है किससे, ए ट्राइंगल ए बी सी के, ए बी सी के, ठीक है। अब अगर आप कोई सा भी ऑप्शन देख लें इन सब में ए बी, ठीक है, ए बी जो लेंथ है ए बी आ रही है, और फिर उसके बाद आप लोगों के पास क्या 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 चीजें चल रही है यहाँ पर, एक्स और वाई भी चल रहा है, ये बातें आप लोगों के पास आ रही हैं। सो इन सभी बातों को डिस्कस करते हैं। यहां पर एक चीज नहीं लिखी हुई है कि ये वाली जो लेंथ है ये ए है और ये वाली जो लेंथ है बी है, तो वरना आपको ए और बी कहां से इंक्लूड करोगे, तो यहां से इंक्लूड करना है। यह आपका ए है और यह आपका बी है, और एक्स और वाई इन दोनों को जो है वो आपको इंक्लूड करना है। इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बड़े आराम से हो जाएगा, just take a chill pill. तो अब अगर हम लोग यहाँ पर बात करें बच्चों तो इन दोनों, ये दोनों के दोनों सिमिलर होंगे, ये वाली ये अकॉर्डिंग टू द थ्योरम है, ये दोनों के दोनों ऊपर वाला और ये बड़ा वाला जो है वो सिमिलर होंगे। तो हम लोग कर लेते हैं इस बात को, कोई बहुत बड़ी तो चीज़ है नहीं है। आइए ज़रा, सो देखिए अगर मैं बात करूं ये दोनों चीज़ें सिमिलर हैं तो मैं बोल सकता हूं कि ए ई जो हमारा ए ई है वो, वो उसके अपॉन में अगर मैं रख दूं हमारा ए सी, ए ई के अपॉन में देखिए ए ई के अपॉन में अब ए सी रख रहा हूँ, इसी के इसी के वो करस्पॉन्डिंग है ना, ये ए ई के करस्पॉन्डिंग ए सी है, तो इसका मतलब इसको इक्वल मैं किसके कह सकता हूँ, दूसरा कोई, क्योंकि जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियोज एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो मैंने इसके अपॉन में ये बड़ा वाला रख दिया। अब मैं डी ई ले सकता हूँ ऊपर वाले का, ये ना देखो ऊपर, ऊपर में मैं ऊपर वाला रख रहा हूँ, यानी कि ये छोटा वाला रख रहा हूँ, तो हर जगह पे छोटा वाला ही रखना है पहले ऊपर। तो ऊपर से डी ई आ गया यहाँ से अपॉन में, ये कितना आ जाएगा यहाँ से बी सी आ जाएगा। तो देख लीजिए इसके करस्पॉन्डिंग यही है। अब अगर आप लोग यहाँ से बात करें तो ए ई, अगर हम ए ई की बात करेंगे तो ए आ जाएगा, और अगर मैं ए सी की बात करूंगा बच्चों तो ए प्लस बी आ जाएगा। डी ई की बात करूंगा बच्चों तो एक्स आ जाएगा, और बी सी की बात करूंगा बच्चों तो वाई आ जाएगा। वी हैव सो यहां पर सबसे पहले देख लेते हैं एक्स वाई इन सब की टर्म्स में पूछा गया है। सो सबसे पहले अपन लोग यहीं, यहीं पर निकाल लेते हैं, एक्स की वैल्यू निकाल करके देख लेते हैं। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वाई इंटू में ए अपॉन में ए प्लस बी। तो ऐसा कहीं पर बन रहा है, हाँ लो जी बन गया, पहले बार में ही बन गया। तो x is equals to में वाई ए अपॉन में ए प्लस बी डायरेक्टली बन गया। तो एक्स की वैल्यू हम लोगों को यहाँ से मिल गई। और अगर आप में से कोई बोल रहेगा कि सर वाई की जगह भी तो रख सकते थे, बेटा वाई की जगह भी रख सकते थे, लेकिन आप लोग एक बात सोचिए कि आपको या तो एक्स की या तो वाई की वैल्यू निकाल कर तो दिखानी पड़ती। देखो ये डी क्यों नहीं हो सकता था, एक एक करके बात करता हूँ मैं, ठीक है। डी क्यों नहीं हो सकता था, क्योंकि एक्स अपॉन वाई आपने यहाँ पे देख रखा है, और एक्स अपॉन वाई किसके बराबर आ रहा है, ए अपॉन में ए प्लस बी, तो डायरेक्टली ये वाला तो हो ही नहीं सकता था आंसर। फिर आप में से कोई कहता कि सर एक्स की वैल्यू निकाल लो, देखो एक्स की वैल्यू निकाली तो इन दोनों में से कोई एक ही मैच करता, तो जब ये वाला मैच किया तो ये वाला आंसर हो गया, ये वाला नहीं किया तो नहीं हुआ। अब आप में से कोई कहता कि सर वाई रख करके देखते, तो देखो बच्चों मैं इसको इधर भेज देता हूँ, वाई को अकेला कर देता हूँ, तो एक्स इंटू में ए प्लस बी अपॉन में ए रहता इज इक्वल्स टू में वाई, तो वाई की एक्चुअल में वैल्यू ये आती जो कि कहीं दे नहीं रखी, तो इस वजह से भी आंसर नहीं होता, ठीक है। तो इस वजह से हमारा आंसर क्या आया बच्चों, करेक्ट आंसर है हमारा बिल्कुल पूरी तरीके से सी। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो करेक्ट आंसर आ रहा है बच्चों वो आ रहा है सी। क्लियर है? बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहता है बच्चों, कहता है the coordinates of the point divides the line segment in two ratio one. कुल मिला के बात यह है बच्चों कि इस तरीके से लाइन दे रखी है आप लोगों को, टू रेशियो वन में कर रहा है, पॉइंट कितना है वन थ्री यहाँ दे रखा है बच्चों एंड फोर सिक्स यहाँ दे रखा है। और यहाँ की बात करेंगे तो ये टू रेशियो वन है। अब अगर मैं आप लोगों से बोलूँ कि टू रेशियो वन है तो आप लोगों को घबराने की तो कोई ज़रूरत है नहीं, क्योंकि अगर आप लोगों को याद हो तो यहाँ पर अगर एक्स वन वाई वन और यहाँ पर अगर बात करें तो एक्स टू वाई टू और एम रेशियो एन होता था, तो हम कैसे लिखते थे बच्चों, हम लिखते थे एक्स टू एम। मैं सब कुछ क्यों लिख रहा हूँ, ताकि आप लोगों को हर एक चीज़ जो है वो रिवाइज हो जाए बच्चों। एम प्लस एन, आप क्या करते थे वाई टू एम प्लस में वाई वन एन अपॉन में एम प्लस एन हो जाएगा। सो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसको लिख सकते थे। क्लियर है? आइए जरा बात करते हैं अब यहाँ पर इस फॉर्मूले को जस्ट अप्लाई करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो फोर इंटू में कितना आ जाएगा बच्चों, टू आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा। फिर वन की मल्टीप्लाई किससे करेंगे, वन से करेंगे, डिवाइड में टू प्लस वन आ जाएगा।
अगेन चार की मल्टीप्लाई छः की मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो सिक्स इंटू टू प्लस में वन की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे, ठीक है, अपॉन में टू प्लस वन। तो यहाँ पे देखिए ये आठ और एक कितना हो जाएगा, नाइन बाई थ्री। यहाँ पर हो जाएगा बारह और तीन कितना हो जाएगा बच्चों, पंद्रह डिवाइड बाई थ्री, है ना। तो इसे कैंसिल करेंगे तीन आ गया, इसे कैंसिल करेंगे पाँच आ गया, तो आंसर कितना आना चाहिए आपके पास, थ्री फाइव। देखते हैं ज़रा, थ्री और फाइव कहीं दे रखा है, डी दे रखा है बच्चों। सो यानी कि डी हमारा बिल्कुल पूरी तरीके से जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। अब अपन लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पे फॉर्मूला भी समझा दिया है, इस फॉर्मूले को हम लोग कह सकते हैं हैशटैग कॉन्सेप्ट अपना, ठीक है ना। सो, इसका मतलब तो ये हो गया कि यहाँ तक की कहानी आप लोगों को बिल्कुल पूरी तरीके से, अच्छे तरीके से, लाजवाब तरीके से क्लियर है। बढ़ते हैं आगे की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल। ला ये हमें डराएंगे तो प्राइम, प्राइम फैक्टराइजेशन तो बड़ा ही इजी है बच्चों, प्राइम फैक्टराइजेशन करके दिखाना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा ये, तो थ्री एट टू फाइव दे रखा है। अगर मैं थ्री के टेबल से करूं, देखो पहले चेक करना पड़ेगा। सो थ्री एट कितना हो जाएगा, इलेवन, इलेवन टू थर्टीन, थर्टीन और फाइव एटीन, तो एटीन थ्री से डिवाइड हो जाता है, यानी कि ये नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। क्या होता है कि जो भी नंबर लिखा हो अगर उसमें सारे नंबर्स को ऐड कर दो और उनका एडिशन तीन से डिवाइड हो रहा हो तो वो नंबर भी तीन से डिवाइड हो जाता है। तो इसलिए मैं तीन से कर रहा हूँ, एक यहाँ आ जाएगा दो, यहाँ आ जाएगा सात, यहाँ आ जाएगा पाँच। फिर से तीन से कर सकते हैं क्या, तीन दस हाँ पंद्रह आ जाएगा। तो यहाँ आ जाएगा चार, यहाँ आ जाएगा दो, यहाँ आ जाएगा पाँच। अब ये छः और पाँच ग्यारह हो रहा है तो अब नहीं हो पाएगा, अब पाँच से कर देते हैं तो आठ हो गया, पाँच हो गया, फिर से पाँच से कर देते हैं, कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा यहाँ पर। फिर उसके बाद यहाँ पे सत्रह से ही हो जाएगा ये, तो यानी कि यहाँ पे बचा वन, तो आंसर आ रहा है थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू इंटू में सेवनटीन। क्या है हमारा ये, अड़तीस पच्चीस। तो देखो बच्चों कोई आंसर इसमें मैच कर रहा है हमारा, बिल्कुल ये आंसर मैच कर रहा है हमारा कि थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू एंड सेवनटीन। अब आप में से कोई बोलेगा कि सर फिर ये सही क्यों नहीं है, लेकिन बच्चों हम लोगों ने क्या बोला है इसका, प्राइम फैक्टराइजेशन। अगर जल्दबाजी में कोई लिखेगा तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस यहाँ पर बोलेगा कि यार ये वाला भी तो ठीक है, ये गलत आंसर है बच्चों, तो ऐसी गलती ना करे कोई भी बच्चा। इवन ये वाला भी गलत है। अगर आप यहाँ से देखेंगे आ, मतलब ये तो गलत है ही, खैर ये वाला भी गलत है, ये वाला भी गलत है, बाकी ये एक ही सही है बस। तो ध्यान रहे इस बात का कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस अगर यहाँ देख लिया तो यहाँ नहीं, ये क्योंकि कंपोजिट नंबर है, ये कंपोजिट नंबर है बच्चों, ये प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं है, प्राइम फैक्टराइजेशन यही है करेक्ट। ओके, सो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, सी हो जाएगा। और आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं कि आपका सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। चलिए बढ़ते हैं हमारे आगे अगले सवाल की तरफ, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आगे की तरफ बढ़ते रहना है। वीर तुम बड़े चलो, वीर तुम बड़े चलो, आ जाओ जरा। कहते हैं कि एडी ए डी की लेंथ, ए डी की लेंथ बच्चों कितनी दे रखी है, चार दे रखी है, ठीक है। बी डी इसकी लेंथ बच्चों कितनी दे रखी है हमें, तीन दे रखी है, ठीक है जी। अच्छा जी, सो और सी बी की, सी बी की लेंथ कितनी दे रखी है बच्चों, बारह दे रखी है अपन को, ठीक है। तो कॉट, कॉट थीटा पूछ रहे हैं बच्चों, एक बात बताओ कॉट थीटा कितना होता है? कॉट थीटा तो होता है बेस अपॉन में परपेंडिकुलर, यही होता है कॉट थीटा। लेकिन बच्चों एक बात बताओ कि यहां पर इसके लिए तो परपेंडिकुलर ये हो गया और बेस ये हो गया, एवरीवन भाई यही हुआ ना, थीटा के साथ वाला क्या होता है बेस और सामने वाला क्या होता है परपेंडिकुलर, ठीक है जी। अच्छा देखिए बच्चों यहां पर ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री के सामने वाला क्या होता है हाइपोटेनस होता है, तो यानी कि ये बच्चों क्या हो गया, ये हाइपोटेनस हो गया। इसका मतलब मैं एक गेम कर सकता हूं, क्योंकि देखिए मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए ए बी, देखिए क्योंकि इसके सामने वाला परपेंडिकुलर, सॉरी ए बी नहीं चाहिए मुझे, बेस, बेस कितना है बी सी अपॉन में, अपॉन में मुझे परपेंडिकुलर चाहिए, परपेंडिकुलर कितना है ए बी, यही चीज चाहिए मुझे। मुझे बी सी तो पता है कितना है बारह है, मुझे ये नहीं पता यार ए बी कितना है। लेकिन एक बात समझो, ये तो हाइपोटेनस हो रहा है इसका, तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूं कि ए बी का स्क्वायर जो है, अगर मैं पाइथागोरस लगा दूं यहां पर, तो चार का स्क्वायर, क्योंकि ये देखो ये दोनों, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है ना, ये हाइपोटेनस है क्योंकि 90 डिग्री के सामने है, तो चार का स्क्वायर और तीन का स्क्वायर इसके बराबर हो जाएगा, यानी कि ए बी की लेंथ कितनी हो जाएगी, अंडर रूट में सोलह और नौ, यानी कि A B is equals to कितना हो जाएगा आपके पास पच्चीस, ये कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। इसका मतलब A B is equals to में कितना हो गया पाँच, तो ए बी को लिख सकता हूँ पाँच, यानी बारह अपॉन में पाँच। अब बारह अपॉन में पाँच कहाँ दे रखा है बच्चों, डी में दे रखा है, बारह अपॉन में पाँच। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? कितना इजी सवाल है। कॉट पूछा था, कॉट का मतलब कॉट बोले तो बी अपॉन पी, यानी base upon perpendicular. So base upon base ये रहा, परपेंडिकुलर ये रहा, इसकी लेंथ पता थी, ये नहीं पता थी, लेकिन यहां पर एक राइट एंगल ट्रायंगल दे दिया जिसमें हाई, जिसमें परपेंडिकुलर और बेस की लेंथ बता दी थी, तो हाइपोटेनस बड़े आराम से निकल गया, चुटकियों में निकल गया। ये पता करते ही हम लोगों ने बी अपॉन पी कर दिया और आंसर निकल गया, डी आ रहा है। और अगर हम लोग चाहें तो यहाँ पर भी देख सकते हैं, डी आ रहा है। क्लियर है बच्चों? चलिए बच्चों बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या कहता है। अगला सवाल, ओए होए ओए होए ओए होए, मजा ही आ गया, मजा ही आ गया। देखो जरा इसे, ये कह रहा है कि ये एक रेक्टेंगल है बच्चों, रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की बचपन की बातें याद करो, बचपन में ही क्या होता था, वो कहता था कि मेरे सामने वाली साइड मेरे ही बराबर होगी, मेरे सामने वाली साइड मेरे ही बराबर होगी। देखो इन दोनों को बराबर रखना है, इन दोनों को बराबर रखना है, और अकॉर्डिंग टू द बचपन की प्रॉपर्टी हम लोग ये कह सकते हैं कि x plus y is equals to बच्चों कितना हुआ बारह, और x माइनस वाई कितना हुआ बच्चों, कितना हुआ आठ हुआ।
ये इक्वेशन वन हो गई, ये इक्वेशन टू हो गई। आपको चाहिए क्या, एक्स और वाई की वैल्यू, अभी निकाल के देते हैं गुरुजी। तो यहाँ पर देखो बच्चों, अगर इन दोनों को जोड़ दूं मैं, कुछ ना करूं, सिर्फ इन दोनों इक्वेशंस को जोड़ दूं, तो माइनस का वाई और प्लस का वाई, प्लस का वाई और माइनस का वाई अगर जोड़ोगे तो जीरो हो जाएगा, तो कैंसिल हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ोगे तो टू एक्स आ गया और इन दोनों को जोड़ोगे तो बीस आ गया। इसे कैंसिल करोगे तो यहाँ दस आ गया, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, दस आ गई। अब एक्स की वैल्यू दस किस में दिख रही है, सिर्फ एक ही में दिख रही है, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर होगा, सिर्फ एक ही में दिख रही है। वाई निकालने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन मैं निकालूंगा वाई। लेकिन वैसे अभी तुम अगर आ, सिर्फ ऑप्शन से पता लगाना चाहते हो तो ऐसे पता लगा सकते हो, लेकिन चलो फिर भी अपन लोग बात करते हैं वाई के बारे में। तो x प्लस वाई कितना था अपना, बारह था। एक्स की वैल्यू तो दस है, अपन को पता चल गई, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी देखिएगा, बारह माइनस दस हो जाएगी, यानी कि वाई की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पर, दो आ रही है। और यहाँ पर भी चेक कर लीजिए, दो ही आ रही है, ठीक है। सो इसका मतलब इस सवाल को भी हम लोग बहुत आराम से और अच्छे तरीके से यहाँ पर कर पाए। चलिए बच्चों बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ और देखते हैं अगले सवाल में हम लोगों से क्या पूछते हैं। और उससे पहले यहाँ पर देख लीजिए ए ही इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए जरा बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहता है, कहते हैं कि एक आइसोस्केलस ट्रायंगल में जो कि एबीसी है, एसी जो है वो बराबर है बीसी के। ध्यान से सुनिएगा कि मैं अगर यहाँ पर इस तरीके से बना दूं, एसी जो है, देखिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ ए बी सी, मेरे से कहते हैं कि एसी जो है यानी कि ये वाली जो चीज़ है ये बराबर है बच्चों बीसी के, यानी कि इसके बराबर है, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, बराबर। फिर कहते हैं कि एबी का जो स्क्वायर है, एबी का जो स्क्वायर है वो एसी, एसी के स्क्वायर के, देखिएगा एबी का जो स्क्वायर है वो टू टाइम्स ऑफ एसी का स्क्वायर। लेकिन बच्चों मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं, यहाँ पर बड़ी ही मजेदार बात है, वो आप लोगों को समझना होगा कि एंगल सी मेजर करने के लिए बोल रहे हैं वो। मुझे एक बात बताओ कि ये दोनों लाइन तो एक दूसरे के बराबर ही थी, ये दोनों लाइन तो एक दूसरे के बराबर ही थी, और कह रहे हैं कि ये वाली जो चीज़ है वो इसके, देखिए एसी इसके स्क्वायर टू, इसके स्क्वायर के टू टाइम्स के बराबर है। लेकिन बच्चों एक बात बताओ, क्या मैं ये नहीं लिख सकता टू टाइम्स ऑफ एसी का स्क्वायर लिखा हुआ है, तो इसका मतलब बच्चों क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं एसी का स्क्वायर प्लस में एसी का स्क्वायर? एवरीवन, सारे बच्चे बोलेंगे मेरे साथ, बोलो यस सर। तो अब इसमें बताओ मुझे कि एसी का स्क्वायर एसी का स्क्वायर लिख सकता हूं, लेकिन बच्चों एसी तो किसके बराबर है, बीसी के बराबर है। इसका मतलब एसी का स्क्वायर भी किसके बराबर होगा, बीसी के स्क्वायर के बराबर होगा। इसका मतलब सर मैं एबी का स्क्वायर लिख सकता हूं बीसी का स्क्वायर प्लस में एसी का स्क्वायर। एवरीवन, सारे बच्चे बोलेंगे हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हो। तो इसका मतलब सर अब तो मैं ये भी कर सकता हूं, इसका मतलब अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा सारे बच्चे, ए बी का जो स्क्वायर है बराबर है इसका स्क्वायर प्लस में इसका स्क्वायर। अरे गलती हो गई ये तो, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब बच्चों ये कुछ ऐसा बनना था, यहां पर बच्चों क्या होना था, यहां पर एंगल बनना था सी, यहां पर बनना था 90 डिग्री। दैट्स वाई यहां पर ए बी, देखो ए सी और बी सी, ए सी और बी सी एक दूसरे के क्या हो गए, बराबर, और ए बी जो हो गया वो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी कि ये एक राइट एंगल था, राइट एंगल ट्रायंगल था। और सी पर क्या बन रहा है बच्चों, 90 डिग्री, क्योंकि इसके सामने वाली साइड क्या आ रही है, हाइपोटेनस। तो यानी कि सी जो एंगल बन रहा है बच्चों, सी जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो अपन लोग बोल सकते हैं कि ये जो एंगल सी है वो किसके बराबर हो जाएगा, वो एंगल बराबर हो जाएगा 90 डिग्री के। समझ में आई बात, है ना। सो बड़ा ही सिंपल सा था जो उन्होंने बात बोली, A C is equals to में बी सी, ये काम आई यहां पर जब मैंने A C two A C square को अलग अलग करके देखा, फिर ए सी की जगह बी सी रख दिया तो पता चला अरे ये तो राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हम लोग वहां से ये आंसर निकाल पाए, है ना बच्चों। सो आई होप आप लोगों को ये वाला सवाल भी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। तो बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। अगला सवाल हम लोगों से क्या कहता है, उससे पहले डी चेक कर लो पहले तो तुम लोग, है ना। चलो जी, तो बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। अगला सवाल कहता है कि अगर एक जीरो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, ध्यान से सुनना बच्चों, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का अगर एक जीरो जो है वो माइनस वन है तो दूसरा वाला क्या होगा, ये बताओ हमको। हमने कहा हम क्या डर रहे हैं तुमसे, हम तो बता देंगे। तो आइए जरा, अगर आप लोगों ने क्वाड्रेटिक इक्वेशन कर रखा है तो आप लोग इसे बहुत ही आराम से तसल्ली बख्श तो बता सकते हैं। जरा देखिएगा यहाँ पर। सो अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर प्लस वन दे रखा है, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ जाएगा, माइनस का एट आ जाएगा बच्चों। तो माइनस का एट आ रहा है। अब माइनस का एट इसको कैसे स्प्लिट करूं कि माइनस का एट आ जाए, बड़ा ही आसान है। देखिए जरा यहाँ पर आप माइनस का एट एक्स कर दीजिए और प्लस में एक्स कर दीजिए, माइनस एट। अब देखिए माइनस के आठ की मल्टीप्लाई प्लस एक से करेंगे तो कितना आता है, माइनस का आठ, और इन दोनों की मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, माइनस का आठ। तो हो गया ना काम। यहाँ से एक्स कॉमन निकाल लिया, एक्स माइनस एट आ गया। यहाँ से क्या कॉमन निकाल लिया, वन कॉमन निकाल लिया। अगर एक्चुअल में ये रहा होगा तो यहाँ पर निकल जाएगा ये, ठीक है ना, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है आप लोगों को। यहाँ से क्या कॉमन आ जाएगा, एक्स माइनस एट कॉमन आ जाएगा इन दोनों में ही, तो बचा कितना, एक्स प्लस वन बचा, इक्वल टू में जीरो आ गया। तो एक बार हम इसको जीरो रख सकते हैं, एक बार इसको जीरो रख सकते हैं। तो x minus eight equal to में जीरो रख दिया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, आठ। और एक बार एक्स प्लस वन को इक्वल टू जीरो रख दिया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। अब माइनस वन तो उसने पहले ही मुझे बता दिया था, जैसे मेरी आंख भी नहीं खुली थी उसने तभी बता दिया था कि माइनस वन है। तो दूसरा वाला बताओ, तो दूसरा वाला तो प्लस का आठ आ रहा है, क्या कहीं प्लस का आठ दे रखा है बच्चों? अरे बिल्कुल दे रखा है सर। तो इसका मतलब बच्चों इसका आंसर क्या हो गया दूसरा वाला, इसका आंसर हो गया एट। क्लियर हुई बात? तो इसका मतलब अगर उन्होंने हमें एक जीरो दे रखा है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। जो सिंपल तरीका होता है ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का, आप वैसे इस काम को यहां पर कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहता है, In a throw of pair of dice, अब दो, दो, दो हमारे पास डाइज हैं, अब दो ऐसे बिल्कुल एकदम महाभारत चलने वाली है, ठीक है ना। तो the probability of the same number on each die, मतलब कि कहने का क्या है कि दोनों पर ही सेम सेम आ जाए, यानी कि ऐसे आ जाए वन वन, पहले वाले पे ही वन वन, दूसरे वाले पर भी आ जाए, तीसरे वाले पर भी आ जाए, मतलब तीन तीन आ जाए, या फिर चार चार आ जाए, या फिर पांच पांच आ जाए, या फिर बच्चों क्या आ जाए छः छः आ जाए। वो ऐसा कुछ कह रहे हैं कि मैंने दो डाई फेंके, ओए दोनों पे वन वन आ गए, या फिर दोनों पे दो दो आ गए, या फिर दोनों पे तीन तीन आ गए, या फिर दोनों पे चार चार आ गए, या फिर दोनों पे पांच पांच आ गए, या फिर दोनों पे छह छह आ गए। लेकिन अगर हम लोग वैसे भी सोचें कि दो डाई फेंकने पर टोटल कितने होते होंगे, क्योंकि बात प्रोबेबिलिटी की हो रही है। अगर कभी भी प्रोबेबिलिटी की बात होती है तो अपन लोगों को तो फॉर्मूला पता है कि प्रोबेबिलिटी जो होती है वो क्या होती है, अपॉन में टोटल और ऊपर क्या रहता है, फेवरेबल। तो टोटल कितने होंगे, दो बार फेंके जा रहे हैं, ठीक है ना। तो टोटल कितने बनते हैं बच्चों, छत्तीस बनते हैं, ठीक है ना। तो टोटल हो जाएंगे थर्टी सिक्स। तुम्हारे फेवर में कितने, तुम्हारे फेवर में कितने, तुम्हारे फेवर में तो या तो ये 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 ये, तो टोटल कितने, छः। तो यानी कि आपने क्या किया, सिक्स अपॉन में एक दिया, तो वन अपॉन सिक्स आपके पास इसका आंसर होना चाहिए। क्या वन अपॉन सिक्स कहीं है? अरे वाह भाई वाह, तो हमारे पास हमारा पहला ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट आ रहा है बच्चों। क्लियर है? तो ये जो चीजें हैं बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए आपके दिमाग में। देखो मैंने एक भी कोई भी कॉन्सेप्ट करवाया हो, जो बेसिक फॉर्मूला है उन्हीं से करवा रहा हूं, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं आ रही है। इसका मतलब आप लोग ये बोल सकते हैं कि बेसिक चीजें ही पूछी जाने वाली हैं, बेसिक पेपर है ना। आइए जरा सो बात करते हैं हमारे अगले सवाल, देख लीजिए ए बिल्कुल करेक्ट है। बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। ओहो ओहो, बड़ा ही मस्त सवाल, बड़ा ही मस्त सवाल, बिल्कुल मस्त। क्यों है? क्योंकि सिंपल सी चीज पूछ रहा है, कह रहा है मिड पॉइंट बता दो बस। मिड पॉइंट बता भी दिया, बल्कि पी और क्यू पूछ रहा है। जरा देखो ये और ये, तो अगर थ्री पी और यहाँ पे फोर दे रखा है और यहाँ पर माइनस टू टू क्यू दे रखा है, इसका अगर मिड पॉइंट कोई पूछेगा तुमसे तो तुम क्या कहते हो? तुम यही तो कहते हो कि अगर x one y one x two y two दे रखा है तो मिड पॉइंट के लिए यही तो कहते हो कि x one x two plus में divide by two, y one plus y two divide by two, यही तो निकालते हो तुम। जरा ऐड करो इनको, थ्री पी प्लस माइनस का टू डिवाइड बाय कितना होता है टू, और तुम यही बोलोगे कि फोर प्लस में टू क्यू डिवाइड बाय टू, यही मिड पॉइंट है। लेकिन ये चीज आपको दे कितनी रखी है उन्होंने, टू और सिक्स, यानी कि एक्स वाला इसके बराबर होगा और वाई वाला इसके बराबर होगा। एवरीवन है ना। तो चलिए जरा करके देखते हैं। प्लस माइनस कितना हो जाएगा बच्चों, ये माइनस, यानी कि three P minus two divide by two बराबर कितना हो गया बच्चों, दो के बराबर हो गया। ये यहाँ गया तो चार हो गया, three P minus two is equals to में फोर हो गया, क्योंकि डिवाइड में यहाँ मल्टीप्लाई में जाएगा, माइनस दो वहाँ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, three P is equals to में सिक्स, कैंसिल किया यहाँ दो आ गया, तो पी की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई यहाँ पर, दो आ गई। देखिए जरा पी की वैल्यू कहीं पर दिख रही है, अरे पी प्लस क्यू पूछा है तो दोनों ही निकालने पड़ेंगे, तो ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ पर आ गया four plus two Q divide by two, यहाँ पर दे रखा है बच्चों छः, ये दो यहाँ गया तो बारह हो गया, बारह हो गया ना। अब ये यहाँ गया तो कितना हो जाएगा, two Q is equals to में एट हो गया, अब इसे कैंसिल किया तो चार आ गया, तो क्यू की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई यहाँ पर, क्यू की वैल्यू आ गई चार। पूछा क्या है, पी प्लस में क्यू, यानी कि दो जमा चार, यानी कि कितना हो गया, छः हो गया। तो टोटल आंसर कितना आ रहा है अपना, छः। इन दोनों का सम कितना आ रहा है बच्चों, सिक्स आ रहा है यहाँ पर। तो देख लेते हैं जरा क्या इसका आंसर बी ही है, लेकिन हम कभी गलत नहीं होते हैं। तो देख लीजिए जरा यहाँ पर इसका आंसर एग्जैक्टली बी ही आ रहा है। बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ और सेक्शन ए का ये आखिरी सवाल है बच्चों, आइए जरा देख लेते हैं इसको। तो कह रहे हैं कि डेसिमल एक्सपेंशन दे रखा है आप लोगों को, will terminate after how many places. तो after how many places, hashtag concept मैंने आप लोगों को बताया था। अगर मैं यहाँ पर हैशटैग कॉन्सेप्ट बता दूं आप लोगों को, तो सबसे पहली बात टर्मिनेट होने के लिए नीचे दो और पाँच के अलावा कुछ और नहीं होना चाहिए, कुछ और नहीं होना चाहिए, ठीक है। और दो और पाँच में से जिसकी पावर भी बड़ी होती थी, जो भी होती थी, सबसे बड़ी पावर जो भी होती थी, उतने ही डेसिमल मतलब पॉइंट के बाद उतने ही प्लेसेस चलते थे, उतने ही प्लेसेस होते थे। आइए ज़रा देख लेते हैं। 147, अगर हम लोग 120 की बात करें बच्चों तो 120 को आप ऐसे देख सकते हैं, दो से करेंगे तो 60 आ जाएगा, दो से करेंगे तो 30 आ जाएगा, फिर दो से करेंगे तो आपके पास 15 आ जाएगा, फिर फिर तीन से करेंगे पाँच आ जाएगा आपके पास, ठीक है, फिर उसके बाद पाँच से करेंगे तो एक आ जाएगा। तो यानी कि आपके पास टू की पावर थ्री, थ्री यहाँ पे दे रखा है, फाइव यहाँ पे दे रखा है। अब देखिए दो और पाँच के अलावा यहाँ पर तीन भी दिख रहा है, लेकिन आप पहले ये चेक करिए क्या तीन गायब हो सकता है, यानी कि इसको कैंसिल कर सकते हैं इससे। एक और चार कितना हो जाएगा, पाँच, और पाँच और सात कितना हो जाएगा, बारह। तो इसका मतलब इसका सम अगर तीन से डिवाइड हो रहा है तो यानी कि ये भी हो जाएगा। तो इसे कैंसिल आउट कर देते हैं, यहाँ पे चार आ जाएगा, यहाँ नौ आ जाएगा। तो फोर्टी नाइन अपॉन में टू की पावर थ्री इंटू में फाइव। अब इन दोनों में से सबसे बड़ी पावर किसकी, दो की पावर है, कितना है तीन, तो कितने डेसिमल प्लेसेस तक जाएगा, तीन डेसिमल प्लेसेस तक जाएगा। तो देख लेते हैं how many places of decimal, यहाँ पर आएगा बच्चों कितना, तीन। देख लिया अपन लोगों ने। बस ध्यान रहे कि दो और पांच के अलावा कुछ और नहीं होना चाहिए, कुछ और है तो वो हट जाएगा अगर वो टर्मिनेटिंग है तो। अगर यहाँ पर मान लीजिए तीन लिखा ही रहता ना, मतलब इनके मल्टीप्लाई में two into three into five, तो अगर तीन मल्टीप्लाई में लिखा रहता अपॉन में यानी डिनोमिनेटर में, तो ये कभी भी टर्मिनेट नहीं होता, ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बन जाता। ओके, सो ये सवाल भी हम लोगों ने कर लिया। इसी के साथ हमारा सेक्शन एक खत्म हो गया है। I hope आप लोगों को हर एक सवाल समझ में आ गया होगा। अब हम लोग शुरू करते हैं हमारा सेक्शन बी, चलिए देखते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे नेक्स्ट सेक्शन यानी कि सेक्शन बी के बारे में, और सेक्शन बी में किस तरीके के सवाल दिए गए हैं, इन सभी सवालों को चुन चुन करके पकड़ पकड़ के पेलेंगे आराम से। आओ जरा आराम से करते हैं सारे क्वेश्चंस। तो सबसे पहले सेक्शन बी का बारे में बता दूं आप लोगों को कि सेक्शन बी में 20 क्वेश्चंस आप सभी लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन आप लोगों को अपनी पसंद के, यहां पर आप अपनी चॉइस दिखा सकते हैं, अपनी पसंद के 16 क्वेश्चंस कर सकते हैं। लेकिन अपन लोग इस वीडियो में करने वाले हैं 20 के 20 क्वेश्चंस। चलिए जरा शुरू करते हैं। पहला सवाल बच्चों कहते हैं कि पहले सवाल में ही कह रहे हैं कि the perimeter of semi circular protractor whose radius is R. So उसका जो सेमी, जो उसका पेरीमीटर होगा वो क्या होगा? प्रोट्रैक्टर की जो इमेज होती है वो बच्चों कुछ इस तरीके से होती है। अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ तो मैं कुछ इस तरीके से बता सकता हूँ कि कुछ इस तरीके से होती है। अब यहाँ पर ये देखिए ये सेंटर होता है, तो यहाँ पर भी आर हो गया, यहाँ पर भी आर हो गया, ये सेमी सर्कल है। अब देखिए पूरे सर्कल का पैरामीटर कितना होता है, टू पाई आर होता है, तो अगर इसका हाफ कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाई आर हो जाएगा। यानी कि अगर आप इसकी बात करें तो ये तो पाई आर हो जाएगा बच्चों, और यहां पर ये भी एक आर है और ये भी एक आर है। और पेरीमीटर का मतलब क्या होता है? पेरीमीटर का मतलब होता है जो आपकी बाउंड्रीज हैं, जो आपकी बाउंड्रीज हैं, इन बाउंड्रीज की लेंथ को काउंट कर लीजिए, दैट्स ऑल। तो करना क्या है यहां पर, तो ये पाई आर हो गया और दो आर और जोड़ने पड़ेंगे तो टू आर हो गया यहां पर, तो ये आपका बच्चों जो है वो आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात? अब अगर हम लोग ऑप्शंस देखें तो ऑप्शंस में हम लोगों को क्या दिख रहा है, D is the correct answer, ठीक है ना। डी जो है हमारा बिल्कुल करेक्ट है, आप लोग यहां पर चेक कर सकते हैं कि D is the correct answer. So पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा सॉल्व हो चुका है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो ये रहा बच्चों अब हमारा अगला सवाल। अगला सवाल क्या कहता है? कहता है कि पीई यानी कि जो प्रोबेबिलिटी है इवेंट ई की, डिनोट्स करते हैं, किस तरीके से डिनोट की जाती है या कहां से कहां तक होती है। आप लोगों को बेसिक पता होना चाहिए, इसके लिए इसके लिए कोई बहुत बड़ी नॉलेज की जरूरत नहीं है कि अगर कभी भी प्रोबेबिलिटी की बात की जाएगी, बिलिटी की बात की जाएगी तो बस इतना ध्यान रखना है कि प्रोबेबिलिटी जीरो भी हो सकती है और मैक्सिमम जाएगी तो वन तक जाती है, और इसके बीच में ही कहीं ना कहीं रहती है अदरवाइज। तो जीरो से लेकर के वन तक की इसकी लिमिट होती है। सबसे कम प्रोबेबिलिटी होती है जीरो। जीरो जीरो प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है कि वो चीज हो ही नहीं सकती। जैसे कि बारहवीं क्लास में जाकर के मैं ग्यारहवीं के स्टूडेंट ढूंढूं तो वो नहीं मिलेंगे, जीरो प्रोबेबिलिटी है। अगर मैं ग्यारहवीं की क्लास में जाकर के बोलूं कि ग्यारहवीं के स्टूडेंट मिलने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो वन प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि वहां पर हंड्रेड एंड टेन परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, वहां कंफर्म है। तो मैक्सिमम कितनी हो गई, one, and the minimum is zero, और बाकी जो भी कम थोड़ा बहुत रहती है तो वो इनके बीच में ही रहती है, इसलिए प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम पॉइंट्स में रहती है। या तो अगर बिल्कुल ही पॉसिबल है, श्योर इवेंट है, तब तो आपको वन ही मिल जाएगी, और अगर इम्पॉसिबल है तो जीरो, अदरवाइज पॉइंट्स में मिलती है। तो जीरो से लेकर के वन तक। सो कौन सा ऑप्शन मोस्ट अप्रोप्रिएट है? C option is the most appropriate answer, क्योंकि इसमें वो बता रहा है कि जीरो भी हो सकती है, जीरो से बड़ी भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, वन से छोटी भी हो सकती है। ओके बच्चों, सो दैट्स ऑल।
बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। क्या कहता है हमारा अगला सवाल, देख लेते हैं अब। चलिए जरा, सो बात करें अगर हमारे अगले सवाल के बारे में, तो अगला सवाल कुछ इस तरीके से है कि जो एंगल है, एंगल बी जो है बच्चों वो 90 डिग्री दे रखा है किसी एक ट्राइंगल में। तो अगर इस तरीके से कुछ दे रखा है तो मैं कुछ ऐसा मान लूँ इसे 90 डिग्री यहाँ पर, तो यहाँ पर बी हो गया, यहाँ पर ए हो गया, यहाँ पर सी हो गया, ओके। फिर कहते हैं कि बी डी जो है, <clears throat> बी डी यहाँ से, यहाँ से बी डी, इधर से डी आ गया, और क्योंकि वो ए सी पर परपेंडिकुलर है तो यानी कि यहाँ पर 90 डिग्री बनेगा, ठीक है। ए सी की बात कर रहे हैं, ये रहा है ए सी 9 है, ये टोटल 9 है बच्चों, पूरा 9 है, ओके। सो ए डी की लेंथ वो बता रहे हैं 3 है। फिर वो पूछ रहे हैं बी डी की लेंथ बताइए। देखिए ए डी के, सॉरी ए डी की लेंथ वो 3 बता रहे हैं, I am sorry, I am sorry, A D की लेंथ जो है बच्चों वो 3 बता रहे हैं और बी डी की लेंथ पूछ रहे हैं। बच्चों एक, एक बहुत ही प्यारी सी बात आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि अगर आपको पता है ये 3 है, देखिए अगर यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर भी 90 डिग्री बनेगा। तो अगर ये 3 है, ये पूरी 9 थी तो ऑब्वियसली ये 6 हो जाएगी, मानते हो ना। सो, अगर ऐसा है तो फिर अब आगे का सिनेरियो क्या होगा, आप लोगों को इसकी लेंथ कैसे पता चलेगी, आपको अब यहां पर यह बात बतानी होगी। तो चलिए जरा डिस्कस करते हैं कि बीडी की वैल्यू, जो बीडी है वो किसके इक्वल आ जाएगा, यानी कि उसकी लेंथ किसके इक्वल हो जाएगी या क्या लेंथ होने वाली है इसकी, इसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन करना है। सो यहाँ पर अगर 90 डिग्री बन रहा है तो डेफिनेटली बात है कि ये जो सामने वाली जो लाइन है ये इसके लिए क्या हो जाएगी, इसका हाइपोटेनस हो जाएगी। यानी कि आप यहां पर यह बात बोल सकते हैं कि बीडी, देखिए आप ए बी डी ट्रायंगल में अगर आप देखें ए बी डी में, तो आपको पता चल रहा है कि ए डी का स्क्वायर प्लस में बी डी का स्क्वायर, देखिएगा बच्चों जरा ध्यान से, इक्वल हो जाएगा किसके, ए बी के स्क्वायर के। बच्चों एवरीवन, सारे बच्चे ध्यान देंगे, ए बी का square is equal to B D plus A D. वहीं पर इसी के साथ बच्चों एक और बात कहना चाहूंगा कि ट्रायंगल, अगला वाला ये वाला ट्रायंगल देखिए बच्चों, ये वाला ट्रायंगल यहां पर भी 90 डिग्री है, 90 डिग्री है सामने वाला बोले तो बोले तो, तो बोले तो हाइपोटेनस। सो इसका मतलब कितना हो जाएगा बी सी डी। तो अल्टीमेटली अगर आपसे यहां पर भी बात की जाए तो आप ये कह सकते हैं बच्चों कि बी डी का, देखिए जरा, डी सी डी का स्क्वायर प्लस में बी डी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में बी सी का स्क्वायर। ये इक्वेशन 1 मान लीजिए, ये इक्वेशन 2 मान लीजिए, है ना। और अगर ये एक 90 डिग्री है बच्चों तो ट्रायंगल एबीसी में जरा देखना, क्या तुम ये नहीं बोल सकते कि एबी का स्क्वायर, एबी का स्क्वायर बीसी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में एसी का स्क्वायर, क्या तुम ये नहीं कह सकते बच्चों? सर कह सकते हैं। अच्छा जी, तो अगर एसी की बात की जाए तो ये तो 9 है, तो 9 का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, 81 होता है। तो यानी कि एबी का स्क्वायर प्लस में बीसी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में कितना हो जाएगा बच्चों, 81 हो जाएगा। ये तीसरी इक्वेशन हो गई मेरे पास, है ना। अब यहां पर जरा देखो, अगर मैं इक्वेशन 1 प्लस में कर दूं इक्वेशन 2, तो क्या होगा, तो जरा देखिएगा, यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा ए डी का स्क्वायर प्लस में बी डी का स्क्वायर प्लस में, यहाँ से देख लीजिए सी डी का स्क्वायर प्लस में बी डी का स्क्वायर, यहाँ से देखिए राइट साइड पे क्या आ जाएगा, ए बी का स्क्वायर प्लस में बी सी का स्क्वायर, यही आ जाएगा बच्चों। ये दोनों इक्वेशन लेफ्ट साइड वाले देखो, ये दो ये दो सब यहाँ लिख दिया और राइट साइड वालों को यहाँ लिख दिया। एक बात बताना, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर कितना आ रहा है, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर कितना आ रहा है, 81, तो यहाँ पे लिख दिया बच्चों 81। मुझे एक बात बताओ, ए डी, ए डी कितना था अपना, 3 था, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा बच्चों, 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 9। दो बार बी डी है तो कितना लिखेंगे, 2 टाइम्स ऑफ बी डी का स्क्वायर। सी डी कितना है, 6, 36 आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। 9 और, अ, 36 कितना होता है बच्चों, 45, 45 उधर की तरफ चला जाएगा, तो टू बी डी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में 81 माइनस में 45। तो अगर बच्चों यहां से अगर 81 में से मैं 45 माइनस करता भी हूं तो मुझे कितना मिलने वाला है, तो मुझे मिलने वाला है 36। अब मैं अगर इसे कैंसिल आउट कर दूं यहां से तो यहां कितना हो जाएगा बच्चों, 18। तो यानी कि बी डी का स्क्वायर कितना मिल रहा है, 18। तो अगर 18 के रूट की बात की जाएगी तो 18 को क्या लिख सकते हैं, 9 इंटू में 2, तो 9 का रूट करेंगे बच्चों कितना मिलेगा, देखिए जरा, 9 का रूट करेंगे तो मिलेगा 3 और 2 का रूट करेंगे तो कितना मिलेगा, रूट टू। तो थ्री रूट टू कहीं लिखा है, बिल्कुल लिखा है। तो आंसर क्या होगा हमारा, थ्री रूट टू। मुझे लगता है कि अभी तक का सबसे ज्यादा कैलकुलेशन वाला सवाल यही था, है ना। आप लोगों को भी मेरे ख्याल से यही लग रहा होगा कि सर ये तो काफी बड़ा सवाल था, लेकिन टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। मैं आपको दोबारा से रिकन्फर्म करता हूँ इस सवाल को कि एक्चुअल में हुआ क्या है इस सवाल में। देखिए इसकी लेंथ बतानी थी आपको, इसकी पूरी लेंथ बता दी, आधी लेंथ बता दी, यहाँ वाली लेंथ बता दी, तो ये 3 थी तो ऑब्वियसली ये 6 हो जाएगी। मैंने क्या किया, इधर एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, इधर एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, इन दोनों में इन्वॉल्व इसको किया। इससे क्या हुआ कि ओवरऑल की वैल्यू तो पता ही थी मुझे, इन दोनों की वैल्यू पता थी, और दो इक्वेशंस में इन दोनों को इन्वॉल्व करके यहां पे इसकी वैल्यू निकाल के रख दी, और इन दोनों की वैल्यूज भी पता थी। अब इससे क्या हुआ, ये हर बार इन्वॉल्व हो रहा था, तो यही सिर्फ एक अननोन बचा, बाकी सारे नोन हो गए, और आंसर मैंने निकाल दिया यहाँ पर। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके देखें दोबारा से, and you will know everything about it. Okay, चलिए जरा बच्चों बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। उससे पहले आप आंसर चेक कर सकते हैं, बी ही आ रहा है। ओके, चलिए जरा अगला सवाल बच्चों, कहते हैं the pair of linear equation, linear equation देखिए जरा, थ्री एक्स प्लस में five y is equals to में थ्री एंड सिक्स एक्स प्लस में के वाई इज इक्वल्स टू में एट। कहते हैं do not have a solution, इनका कोई सोल्यूशन नहीं है। अगर बच्चों इनका कोई सोल्यूशन नहीं है, यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, ये, ये दोनों लाइंस हो गई पैरेलल, ऐसे वाली, बिल्कुल ऐसे, ऐसे वाली, है ना। तो जब ये ऐसे हो गई, इसका मतलब ये ऐसे तो हो नहीं सकती, ऐसे नहीं होने का मतलब है कि इंटरसेक्ट नहीं कर सकती। और अगर बच्चों ये इंटरसेक्ट नहीं कर सकती हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ए वन अपॉन में A two is equals to में बी वन अपॉन में बी टू।
यानी कि x वाले अगर अपॉन में रख दूं और y वाले अपॉन में रख दूं तो ये दोनों का रेशियो हो जाएगा सेम, क्योंकि पैरेलल के लिए यही कंडीशन होती थी। तो चलिए जरा कर देते हैं। थ्री अपॉन में सिक्स इज इक्वल्स टू में फाइव अपॉन में के, यहां पर आ गया दो, ये यहां गया, तो k is equals to में कितना आ जाएगा बच्चों, टेन। तो k की वैल्यू कहीं टेन आ रही है बच्चों, b, that's simple. अगर मान लीजिए ये यूनिक होता तो क्या हो जाता, ए वन अपॉन में A two is not equal to B one upon में बी टू आ जाता। ये किसके लिए है, ये यूनिक सोल्यूशन के लिए है। यहां हम क्या लिखेंगे, हैशटैग कॉन्सेप्ट बच्चों। ये तो पैरेलल के लिए हो ही गया। और अगर मान लीजिए कोइंसाइड होती तो क्या हो जाता, अच्छा यहां पर ये भी लिख दीजिए not equal to C one upon में सी टू, है ना। सो ए वन अपॉन में A two is equal to में बी वन अपॉन में B two is equal to में सी वन अपॉन में सी टू। ये कब के लिए है, जब कोइंसाइड कर जाए, मतलब ऐसे ना हो ऐसे हो जाए, मतलब एक ही, ये देखो एक ही दिख रहा है, एक ही हो जाए। जब दो हो गए तो पैरेलल, ठीक है ना, एक ही हो जाए, दो लाइन एक ही हो जाए तो कोइंसाइड, और ऐसे हो जाए तो इंटरसेक्ट, यानी कि यूनिक सोल्यूशन। ओके, चलिए जरा बढ़ते हैं आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला सवाल कहता है circumference of a circle increases from two pi to four pi. मतलब कि जो सरकमफेरेंस था पहले कितना था टू पाई, अब कितना हो गया, फिर उसके बाद फिर बढ़ गया, फिर कितना हो गया बच्चों वो फोर पाई हो गया। ओके, कहते हैं कि then its area the original area, then its area the original area कितना बढ़ जाएगा, डबल हो जाएगा या क्या चीज हो जाएगी ऐसी। मुझे एक बात बताइए कि अगर हम एरिया, अगर हम, अ, टू पाई आर की बात करें तो कितना आ रहा है, टू पाई आ रहा है, ठीक है ना। सो इसका मतलब क्या हो जाएगा, और उसके बाद क्या हुआ फिर, फिर, आ, उसके बाद अगर टू, टू पाई आर की बात करें हम लोग तो ये फोर पाई हो गया। That means कि यहां पर आपका आर कितना था, r is equals to one था, और यहां पर इसका आर कितना रहा होगा बच्चों, टू रहा होगा। एवरीवन, सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि पहले पैरामीटर कितना था, पहले इसका सरकमफेरेंस कितना था, पहले सरकमफेरेंस था कितना, टू पाई। अगर आप यहां से कंपेयर करें तो टू का टू यहां है, पाई का पाई यहां है, तो इसका मतलब यहां पे मल्टीप्लाई में वन हो रहा होगा, तो यहां पे आर की वैल्यू कितनी रही, वन। और जब उन्होंने बोला बच्चों कि अब हो गया है फोर पाई, इसका मतलब अगर मैं फोर पाई को लिखूं तो टू पाई इंटू में टू लिख सकता हूं, तो टू का टू, पाई का पाई। अब यहां पर आर किसके बराबर हो गया, दो के बराबर। इसका मतलब एरिया में क्या डबल क्या रहा होगा, इसका मतलब बच्चों पहले एरिया क्या रहा होगा, पाई आर का स्क्वायर। पहले क्या था बच्चों, रेडियस वन था, यानी कि पाई वन का स्क्वायर, यानी कि पाई आ गया। अब क्या हो जाएगा, पाई टू का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा बच्चों, पाई फोर हो जाएगा, तो यानी कि फोर पाई आ गया। पहले वाले से कितना बड़ा हो गया, फोर टाइम्स। तो यहां पर कहीं पर फोर टाइम्स दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है बच्चों फोर टाइम्स। तो एरिया कितना बड़ा हो जाएगा बच्चों, फोर टाइम्स। अगर इसका पेरीमीटर दुगना हुआ तो एरिया कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा। एक डायरेक्ट रिलेशन भी होता है, लेकिन मैंने आपको ए, बिल्कुल एकदम एक्चुअल सिचुएशन सिनेरियो जो बनेगा मैंने वो दिखा दिया यहां पर। ओके, चलिए जरा यहाँ पे देख लीजिए डी ही इसका आंसर आ रहा है बच्चों। बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल बच्चों क्या कहता है, कहते हैं कि गिवन that कि साइन थीटा जो है ए अपॉन में बी दे रखा है। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया बात है ये तो। फिर कहते हैं कि टेन थीटा किसके बराबर होगा। बड़ा ही आसान सा सवाल है बच्चों। देखिए ज़रा, अगर आप साइन थीटा की बात करते हैं तो वो परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस होता है, है ना। तो अगर आप लोग एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं और इसमें परपेंडिकुलर इसे मान लेते हैं और हाइपोटेनस इसे मान लेते हैं, तो ये चीज़ हमें पता करनी होगी। क्यों पता करनी होगी? क्योंकि टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। अब हमें परपेंडिकुलर तो ए पता है, ठीक है ना, इसका मतलब ऊपर जिसमें ए आ रहा होगा यानी कि न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में जहां ए आ रहा होगा वही आंसर होगा। तो ए और बी तो आंसर कभी हो ही नहीं सकता, पहली बात तो ये एलिमिनेट कर दिया हमने उसे। फिर ये चीज़ पता करनी पड़ेगी, बेस पता करनी पड़ेगी। कैसे पता करेंगे, देखिए ज़रा, इसको अगर x मान लें तो a का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, b का स्क्वायर। x की वैल्यू निकालनी है हमें तो इसको यहाँ भेज देते हैं, x का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में b का स्क्वायर माइनस में a का स्क्वायर। सो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अंडर रूट में बी स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर। और यही x क्या है हमारे पास बच्चों, हमारा बेस है, तो बेस की जगह रख देते हैं यहाँ पर, परपेंडिकुलर की जगह पे ए रख दिया, बेस की जगह पे रख देंगे अंडर रूट में बी स्क्वायर माइनस में a square. So b square minus a square कहाँ आ रहा है, यहाँ। तो डी आंसर भी हमारा बच्चों बड़े आसानी से कैलकुलेट हम कर पाए। एंड आई होप आपको ये वाला सोल्यूशन भी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, बिल्कुल क्लियर है बच्चों, है ना। बढ़ते हैं जरा आगे की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल। और यहाँ पर आप आंसर भी मैच कर सकते हैं, डी आ रहा है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं डी आ रहा है। ओके, चलिए सर बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल क्या कहता है बच्चों, अगला सवाल कहता है हमसे कि अगर आप लोगों के पास x की वैल्यू है two sine square theta and y की वैल्यू है आपके पास two cos square theta plus one, तो आप x प्लस वाई बताइए। बच्चों देखो, अगर आप x प्लस वाई करते हो तो डेफिनेटली आप टू साइन स्क्वायर थीटा लिखेंगे एंड इसका प्लस में लिखेंगे two cos square theta plus one. इन दोनों में से अगर बच्चों आप दो कॉमन निकाल लेते हैं तो आपके पास कितना आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में वन। तो साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है बच्चों, ये ये होता है बच्चों वन। अब टू की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू प्लस वन, यानी कितना आ जाएगा बच्चों, थ्री आ जाएगा। सो आंसर कितना आ जाएगा आप लोगों के पास, थ्री, यानी कि आपका करेक्ट आंसर जो है वो है आपका पहला ऑप्शन जो कि है थ्री। सो यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं जल्दी से कि आपका आंसर कितना आ रहा है बच्चों। यहाँ पर भी देख लीजिए ए ही आ रहा है, क्लियर है। तो बड़ा ही सिंपल सा था, एक बेसिक सा फॉर्मूला लग रहा था यहाँ पर, नथिंग एल्स। चलिए बच्चों बढ़ते हैं हमारे एक और अगले सवाल की तरफ। कहते हैं कि if the difference between the circumference and the radius, देखिए सरकमफेरेंस कितना होता है, टू पाई आर माइनस में आर दे रखा है, ठीक है ना। रेडियस कितना दे रखा है आपको, थर्टी सेवन दे रखा है, है ना, थर्टी सेवन, ओके। फिर कहते हैं कि पाई की जगह पर ट्वेंटी टू बाई सेवन रख लेना, मैंने कहा ठीक है। The circumference of the circle is तो पूछ रहे हैं सरकमफेरेंस ऑफ द सर्कल होगा कितना। तो मैंने कहा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक्चुअल में उन्होंने हमें ये चीज दी क्यों है अब ये समझते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू भी आपको पता है, आपको इसकी वैल्यू नहीं पता है बस, तो वो आप कैलकुलेट कर लीजिए, आर निकाल लीजिए यहाँ से। जैसे ही आपको आर पता चलेगा फिर तो आप एरिया बोलो चाहे सरकमफेरेंस बोलो, कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो जो दी हुई इंफॉर्मेशन है सिर्फ उसे यूज करते हैं। तो आर को बाहर निकाल लेते हैं कॉमन, तो टू पाई माइनस में वन हो जाएगा। अगर मैं आर यहाँ पे देखूं तो टू इंटू में ट्वेंटी टू बाई सेवन आ गया माइनस वन। अब सात बच्चों अगर यहाँ जाएगा तो कितना आ जाएगा, सात आएगा। अब ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये तो हो जाएगा चवालीस माइनस सात डिवाइड बाय सात, सैंतीस यहाँ आ गया। अब ये सात यहाँ जाएगा, चवालीस में से सात गए बच्चों कितने बचे, थर्टी सेवन। तो यानी कि आर थर्टी सेवन अपॉन में सेवन इज इक्वल्स टू में थर्टी सेवन, थर्टी सेवन से थर्टी सेवन गए तो सेवन यहाँ जाएगा, यानी कि आर की वैल्यू बच्चों कितनी आ जाएगी, सेवन। अब वो पूछ क्या रहे थे हमसे, टू पाई आर यानी सरकमफेरेंस पूछ रहे थे, तो टू इंटू में ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर पता चल गया अब हमें सेवन, सेवन से सेवन गया तो आंसर कितना आ गया बच्चों, फोर्टी फोर। ठीक है, सो इसका मतलब इसका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, B option is your correct option. ठीक है ना। सो आई होप आप लोगों को मजा आ रहा होगा कि क्वेश्चंस हर एक सवाल इतनी आसानी से और इतने मजे के साथ सॉल्व हो पा रहा है। ठीक है ना, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है ना। अगर नहीं किया, अभी भी नहीं किया यार, करो ना, ठीक है ना। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगर हम लोग हमारा अगला सवाल देखें, देखिए बी एस का आंसर। अगला सवाल देखें तो मैं आप लोगों को बोलूंगा आप इसको मेमोराइज करें डायरेक्टली, आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए। मैंने क्वेश्चन तुरंत पढ़ते ही बोला कि एक से लेकर दस तक की कभी भी बात हो जाए कि एक से लेकर दस तक सारे के सारे नंबर डिविजिबल हो जाएंगे। और वैसे अगर आप में से किसी को लग रहा हो कि किस तरीके से हो पाएंगे, कैसे हो पाएंगे, अरे है भगवान ये वो, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो जरा आप लोग थोड़ा सा थोड़ा सा बस जस्ट थोड़ा सा कॉमन सेंस की जरूरत है इसमें। आप एक एक करके ऑप्शंस देखिए, ठीक है, एक एक करके ऑप्शंस देखिए। हंड्रेड, भाई जाहिर सी बात है हंड्रेड जो है वो सेवन से तो हो नहीं सकता, तो एक से लेकर दस तक के बीच में सेवन ही ऐसा नंबर आ गया जो हंड्रेड को नहीं कर पाएगा, तो ये तो होगा नहीं। थाउजेंड की अगर बात करोगे तो अगेन थाउजेंड में भी सेवन, थाउजेंड को भी सेवन नहीं कर पाएगा divide, even you can say three भी नहीं कर पाएगा, सो ये भी नहीं हो सकता। ये तो देखते ही पता चल जाएगा आपको। आपकी कंफ्यूजन हो भी सकती है तो इन दोनों में होगी, लेकिन अगर आप इन दोनों को थोड़ा ध्यान से देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा this is just double of this. मतलब अगर इसकी मल्टीप्लाई दो से कर दोगे तो यही आ जाएगा, ठीक है ना। और ये जीरो आ रहा है एंड में, तो इसका मतलब ये टू से डिविजिबल तो है, फाइव से भी है, टेन से भी है, ठीक है ना। मुझे बाकी नंबर से चेक करना है, अगर ये हो पाएगा तो ये तो ऑब्वियसली हो पाएगा, इसका दुगनी तो दे रखा है, है ना। तो अब वैसे तो कॉमन सेंस तो यही कहती है कि यही है आंसर, क्योंकि अब जब ये दोनों नहीं हो रखे और ये इसका जस्ट डबल है तो सिर्फ फोकस किसके बच जाता है, फोकस इसके ऊपर ही बच जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना है इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सो पच्चीस सौ बीस अगर आप बात करेंगे तो ये सभी सभी नंबर से डिविजिबल हो जाएगा इजीली। तीन से हो जाएगा क्योंकि इनका सम कितना आ रहा है नौ, चार से हो जाएगा, चार से भी करोगे तो हो जाएगा छः, और फिर उसके बाद तीन, छः सौ तीस आ जाएगा आई थिंक, है ना। सो इस तरीके से बहुत सारे सेवन से भी करोगे, सेवन से भी हो जाएगा, नाइन से भी हो जाएगा, एट से भी हो जाएगा, सबसे हो जाएगा ये। ओके, चलिए ज़रा, सो मैंने एलिमिनेट करना भी बता दिया आप लोगों को, ठीक है ना। चलिए ज़रा बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगर हम लोग आगे की तरफ बढ़ें तो कहते हैं कि, अ, three bells ring at interval of four seven and fourteen minutes, all three ranks six A M when, uh, will they ring again. देखिए कहने का मतलब यह है कि तीन रिंग बजेंगी और वो देखिए, अ, तीन बेल्स हैं, वो हर एक बेल जो है वो हर चार मिनट के बाद बजती है। इस क्वेश्चन को समझने की सबसे पहले, अ, समझिएगा, एक बेल है वो हर चार मिनट बाद बजती है, चार मिनट टंग टंग टंग, फिर चार मिनट टंग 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 ऐसे बजती है। एक है सात मिनट तो बजी, फिर सात मिनट के बाद टंग टंग टंग, फिर सात मिनट के बाद टंग टंग टंग। एक है फोर्टीन, तो कहते हैं कि एक अभी बजी, फिर फोर्टीन मिनट के बाद टंग टंग टंग। तो बोल रहे हैं कि ठीक है ये सब अपने अपने पेस में चल रही हैं, एक यहाँ खड़ी है बेल, एक यहाँ खड़ी है बेल, एक यहाँ खड़ी है बेल। बेल वो वाली बेल नहीं, बेल घंटी, ठीक है ना, एक घंटी यहाँ, एक घंटी यहाँ, एक घंटी यहाँ, सबको अपने अपने टाइम पे छोड़ दिया। ऐसा कौन सा टाइम आएगा जब ये तीनों के तीनों एक साथ बजेंगी? सोचने वाली बात है। सो मैं आपको बताता हूँ एक्चुअल में ऐसे में क्या करना होता है, जब सबका अलग अलग पेस है और आप जानना चाहते हैं कि तीनों सबके सब एक साथ क्या, अ, कौन सी ऐसी पोजीशन पे आएंगे, तो ऐसे में हम एलसीएम करते हैं, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि इनके जो मल्टीपल चल रहे हैं सबसे कॉमन वाला और सबसे छोटा वाला मल्टीपल कौन सा होगा, यानी कि सबसे पास ऐसी कौन सी जगह है जहां पर ये तीनों के तीनों बजेंगे। तो छह बजे से टाइम पढ़ना अगर आप शुरू करते हैं तो आप छह बजे थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, छह बजे से तो आपने देखना शुरू किया है। आप ये देखिए कि आखिरकार अगर अभी से अभी चलिए मान लीजिए थोड़ा देर के लिए जीरो जीरो कर लीजिए, अब सोचिए कि कितनी देर बाद ये एक साथ बजेंगे। तो आप देखिए चार भी दे रखा है आपके पास, सात भी दे रखा है आपके पास, फोर्टीन भी दे रखा है। अगर आप एलसीएम निकालना चाहते हैं तो टू की पावर टू है, ये सेवन की पावर वन है, फिर टू की पावर वन इंटू में सेवन की पावर वन है। अगर आपसे एलसीएम की कोई बात कहे तो वैरायटी कितनी है, दो है और सात है। हाईएस्ट लिख दीजिए, दो यहाँ पर है और दो यहाँ पर, एक यहाँ पर है। तो फोर इंटू में सेवन कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस मिनट के बाद, अट्ठाईस मिनट के बाद यहाँ पर एक्चुअल में क्या होगा, बेल तीनों के तीनों बज जाएंगे। और खुद सोचो कि अगर यहाँ पर, यहाँ से अगर एक बेल चार मिनट वाली शुरू होती है तो हर चार मिनट बाद, चार मिनट बाद, चार मिनट बाद अट्ठाईस मिनट पे भी बजेगी, और सात मिनट वाली भी क्या होगी, सात सात सात, फिर अट्ठाईस पे बजेगी, चौदह मिनट वाली चौदह और फिर अट्ठाईस। तो इसका मतलब अट्ठाईसवें मिनट पर ये तीनों के तीनों एक साथ बजेंगे। अब तुम छह बजे से देखना अगर शुरू कर रहे हो तो छह बजे से अट्ठाईस मिनट जोड़ दो, कितना टाइम हुआ, छह अट्ठाईस हो गया, तो आंसर कितना आ गया, छह अट्ठाईस, बात खत्म। तो मतलब बड़ा ही कॉमन सा आंसर था, ठीक है ना, बड़ा ही कॉमन सा जवाब है। और आपने देखा होगा कि अगर आपने प्रीवियस ईयर, अ, वाले क्वेश्चंस देखे हो तो उसमें भी इस तरीके से होता है कि वो कुछ, अ, गुड्डा गुड़िया बना रहे होते हैं तो उसमें भी सबको अपना अपना टाइम लगता है। तो एक ऐसा कौन सा टाइम आएगा जब सब लोग बोलेंगे कि मैंने ये काम खत्म कर दिया, तो उस जगह पर भी एलसीएम लगाना है। तो बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर इस चीज़ का यूज़ करते हैं। I hope आपको सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है बच्चों, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है।
अगले सवाल के बारे में देखिए, यहाँ पर सी ही इसका जवाब दे रखा है। अगले सवाल के बारे में बात करते हैं, कहते हैं कि what is the age of father if the sum of ages of father and his son in is years in 65 and twice the difference of their ages in years is 50। देखिए आ, अगर आप लोग यहाँ पर बात को समझेंगे तो दो, दोबारा से पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, तो दोबारा से पढ़ेंगे तो थोड़ा ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगा आपको। What is the age of father if the sum of the ages of father and his son in years is 65। यानी कि अगर, अगर आप बोलें कि फादर की एज जो है, फादर एज अगर आप बोल दें एक्स है एंड सन्स एज बोल दें अगर आप वो वाई बोल दें, तो बोल रहे हैं कि एक्स प्लस वाई करेंगे तो 65 ईयर्स आ रहा है। और वहीं पर आप कह रहे हैं कि twice the difference ages in, देखिए एंड ट्वाइस द डिफरेंस, अगर आप डिफरेंस को ट्वाइस करते हैं तो वो 50 हो जाएगा, यानी कि टू इंटू में एक्स माइनस वाई अगर आप करते हैं तो वो 50 हो जाएगा। यानी कि अल्टीमेटली आप इसको क्या बोल सकते हैं, ये 25 है। यानी कि आप लोग ये बात बोल सकते हैं कि x plus y is equals to में 65 है and x minus y is equals to में 25 है। अब यहाँ पे आपको एज ऑफ फादर निकालनी है, I think find age of father निकालनी है। सो, अगर आप इन दोनों को जोड़ देते हैं इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को, ये दोनों तो एक दूसरे को कट कर देंगे, तो फादर की एज एक्स है तो टू एक्स आ जाएगा यहाँ पर, पच्चीस पाँच जोड़ेंगे तो सत्तर, सत्तर और नब्बे आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इससे आपने इसे कैंसिल किया, कितना आ गया पैंतालीस, यानी कि एक्स इज इक्वल्स टू में पैंतालीस आ गया। यानी कि फादर की जो एज आ रही है बच्चों वो फोर्टी फाइव ईयर्स आ रही है। एंड अगर सन की भी बात करें, वैसे पूछी नहीं है लेकिन सन की बात करते हैं वो, तो हमको पता है कि एक्स प्लस वाई कितना था सिक्सटी फाइव। सो यहाँ से यह हो गया फोर्टी फाइव प्लस में वाई इज इक्वल्स टू में सिक्सटी फाइव, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी सन की एज कितनी हो जाएगी बच्चों, सन की एज हो जाएगी ट्वेंटी ईयर्स। सन की एज बच्चों कितनी हो जाएगी ट्वेंटी ईयर्स। यानी कि अगर हमसे कोई पूछता है कि मतलब जो फादर है और जो सन है उनका सम था 65 एंड डिफरेंस का डबल कर रहे थे, ट्वाइस ऑफ डिफरेंस कर रहे थे तो 50 था, तो यानी कि एक्चुअली डिफरेंस कितना था 25 का था, ठीक है ना। डिफरेंस कितने का था बच्चों 25 का था ना, लेकिन आ, ओके हाँ, लेकिन अगर माइनस करोगे तो हाँ 25 ही आ रहा है, ठीक है, माइनस करेंगे तो 25 ही आ रहा है। सो ये इनका सोल्यूशन था। सो चलिए जरा चेक कर लेते हैं फादर की एज कितनी थी 45। चलिए हमारा आंसर कितना है, बिल्कुल सही, अपन कभी गलत होते हैं क्या। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ बच्चों। अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल बड़ा ही मजेदार है, बहुत ही बढ़िया सवाल है। चलिए जरा चेक कर लेते हैं। What is the value of tan theta cos sec theta का स्क्वायर माइनस में साइन थीटा इंटू में सेक थीटा। चलिए जरा सबसे पहले इस चीज को देखते हैं, स्क्वायर बाद में करेंगे, सबसे पहले देखते हैं। यहाँ पर बोला है टेन थीटा इंटू में कॉसेक थीटा और फिर इसका स्क्वायर बोला है, फिर माइनस करने को बोला है, फिर कहते हैं कि साइन थीटा और फिर बोलते हैं, ओह सॉरी कॉस लिख रहा हूँ, सेक होगा, सेक थीटा का होल स्क्वायर। अब एक बात बताइए जरा बच्चों कि अगर मैं टेन को लिखना चाहूँ सिंपल फॉर्म में तो साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा लिख सकता हूँ एवरीवन, है ना। और अगर मैं चाहूँ सबको साइन कॉस में लिखना, सबको साइन कॉस में लिखना, तो इसको साइन में लिखने के लिए अपॉन में लिखना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कि cosec theta is equal to में वन अपॉन में साइन थीटा होता है। हैशटैग कॉन्सेप्ट बच्चों, हैशटैग कॉन्सेप्ट होता है ये। Cosec theta is equal to में वन अपॉन में साइन थीटा होता है। सो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि यहां पर मैं लिख सकता हूं वन अपॉन में साइन थीटा माइनस इसका स्क्वायर चल रहा है, इसको लिख सकता हूं साइन थीटा, सेक को क्या लिख सकता हूं, हैशटैग कॉन्सेप्ट कितना हो जाएगा बच्चों, हैशटैग कॉन्सेप्ट करेंगे तो sec theta is equal to में वन अपॉन में कॉस थीटा। एवरीवन ध्यान रखिएगा इस बात का एवरीवन, ठीक है ना। सो इसका मतलब क्या हो गया बच्चों, यहां पर इसको मैं लिख सकता हूं वन अपॉन में कॉस थीटा का whole square. Okay, one upon लिख सकता हूं इसको, साइन से साइन गया तो कितना बचा, सिर्फ कॉस बचा, वन अपॉन कॉस यही बचा और तो कुछ नहीं बचा नहीं, है ना। फिर इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं वन अपॉन कॉस, सो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं वन अपॉन में कॉस का स्क्वायर थीटा माइनस में इसका स्क्वायर करते हैं तो साइन का स्क्वायर थीटा अपॉन में कॉस का स्क्वायर थीटा। डिनोमिनेटर बच्चों देखो दोनों के सेम है, तो यानी कि आप लोग क्या लिख सकते हैं, वन माइनस में साइन स्क्वायर थीटा अपॉन में कॉस स्क्वायर थीटा। अब सबके दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए क्योंकि मैं बोलने वाला हूं hashtag concept. Sine square theta plus में cos square theta is equals to one. यहां से अगर मैं साइन को उधर फेंक दूं तो मेरे पास one minus one minus sine square किसके बराबर है, कॉस स्क्वायर। तो मैं बोल सकता हूं कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन में cos square theta, cancel out कर दिया तो बच्चों कितना हो गया, वन। तो आंसर क्या होना चाहिए, वन। तो आपको समझ में आया, बोलो एक नंबर, है ना। सो इसका मतलब यहां पर ये वाला सवाल भी अपन लोगों को हो गया है पूरी तरीके से क्लियर। मैंने कुछ नहीं किया है, टेन को साइन कॉस में चेंज किया, कॉसेक को भी किया, सेक को भी किया, फिर जो होता गया मेरे बस में कुछ भी नहीं था, सब अपने आप ही हुआ है, ठीक है ना बच्चों। चलिए सो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ और देखते हैं कि हमारा अगला सवाल हमसे क्या कहता है बच्चों। सो देख लीजिए एज ऑब्वियस हम लोग सही है, ठीक है ना। सो अगले की बात करते हैं हम लोग यहाँ पर, द पेरीमीटर, बताइए जरा, the perimeter of two similar triangles are 26 and 39। मैं आ, फिर उसके बाद वो रेशियो ऑफ देयर एरियाज पूछ रहे हैं। सो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बड़े आसानी से हम लोग इसे कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे कर सकते हैं। एक रिलेशन है, आ, हम लोग अपनी कहानी नहीं बोलेंगे, हैशटैग क्या हो जाए बच्चों, कॉन्सेप्ट। तो क्या होता है कि एरिया वन अपॉन में एरिया टू बराबर होता है perimeter of one and perimeter of two, इन दोनों का स्क्वायर।
ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए जो कि हमारे ट्रायंगल वाले चैप्टर में है। सो, यानी कि हमें एरिया का पूछना है तो हमें पेरीमीटर तो पता है, ऊपर वाले का 26 है, दूसरे वाले का कितना है बच्चों 39 है, इनका स्क्वायर बताना है। 13 के टेबल से देखो ये कट हो जाएगा, यहाँ 2 आ जाएगा, यहाँ 3 आ जाएगा, तो 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 4, 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 9। सो 4 रेशियो 9 कहीं है, बिल्कुल है, तो D is the correct answer. समझ रहे हो बच्चों, मतलब मैं बिल्कुल आप लोगों की तरह ही खुश हो रहा हूँ जैसे आप लोगों के मन में होना चाहिए कि और मैंने सॉल्व कर दिया, मजा आ रहा है। मैं बिल्कुल उस तरीके की फीलिंग के साथ ही पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को और समझाने की कोशिश कर रहा हूँ हर एक सवाल को, है ना बच्चों। चलिए जरा बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ और देखते हैं हम लोग अगला सवाल किस तरीके से सॉल्व करते हैं। ये यहाँ पर बस हैशटैग कॉन्सेप्ट आप लोगों को ध्यान में रखना था कि एरिया के साथ अगर आप पेरीमीटर को करते हैं तो इस तरीके की चीजें करनी पड़ती हैं। आइए जरा, डी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, आप लोग देख लो। चलो जी बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। कहते हैं कि there are 20 vehicles, vehicles cars and motorcycles in a parking area, मतलब एक पार्किंग एरिया उसमें 20, अ, कार और मोटरसाइकिल्स हैं। If there are, uh, 56 wheels together how many cars are there. <laughs> मजेदार है वैसे सवाल। अब मुझे एक बात बताओ बच्चों कि उन लोगों ने मुझसे कहा कि मतलब टोटल अगर, अ, कार्स की बात की जाए या फिर बाइक्स की बात की जाए, सो आप मान लीजिए थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि number of cars, number of cars, अगर मैं नंबर ऑफ कार्स की बात करूँ तो मान लीजिए वो एक्स है, और number of, number of, uh, motorcycles, motorcycles की बात करूँ, ठीक है, सो वो कितनी है, वाई है। सो एक्स प्लस वाई बच्चों कितना आ रहा है मेरे पास, एक्स प्लस वाई आ रहा है मेरे पास टोटल 20 आ रहा है बच्चों, यानी कि टोटल कार्स एंड बाइक्स मिला करके इतना हो रहा है। और ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो मुझे दी गई, ठीक है, मैंने इतना ही रखा। उसके बाद कहते हैं कि टोटल जो पहिए मिलाकर हैं, जो व्हील्स हैं, उनके बारे में बोल रहे हैं। मुझे एक बात बताइए, अ, total number, number of, number of wheels in car कितने हो जाएँगे, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ कार्स तो एक्स हैं और एक के, एक के व्हील कितने हुए 4, तो नंबर ऑफ एक्स के कितने हुए, जैसे एक के, एक कार के व्हील हो गए 4, तो दो कार के कितने हो जाएँगे टू इंटू फोर, तीन के कितने हो जाएँगे थ्री इंटू फोर, तो इसीलिए number of wheels of X cars तो कितना हो जाएगा फोर एक्स। और कितने, आ, अगर हम लोग बात करें कि number of, uh, number of wheels in motorcycle, अगर हम मोटरसाइकिल की बात करें तो कितने हो जाएँगे आपके पास, हो जाएँगे दो होते हैं, तो हर एक बाइक में दो होते हैं, तो टू वाई हो गए, तो यानी कि फोर एक्स प्लस में two Y is equals to में कितना आ रहा है 56 आ रहा है। अब आपको पता क्या करना है, आपको नंबर ऑफ कार्स पता करनी है, यानी कि एक्स की वैल्यू पता करनी है एज ऑब्वियस। सो बड़ा ही आसान हो जाएगा बच्चों। इसमें से आप क्या करिए, दो कॉमन निकाल लो सबसे पहले तो, तो two x plus Y is equals to में कितना आ जाएगा 28, देखो यहाँ से भी टू निकाल लो ना, इससे टू, इससे टू कैंसिल आउट हो गया। देखो ना, यहाँ से दो निकाला, उधर से दो निकाला, कैंसिल आउट हो गया। एक इक्वेशन ये थी, अगली हम लोगों ने यहाँ पे लिख दी, ट्वेंटी एट आ रहा है। अब क्या करना है, अब दोनों को माइनस कर देते हैं। दोनों को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, देखिए ज़रा, नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो ये तो कैंसिल आउट हो गए, हमें एक्स में ही इंटरेस्ट है। सो एक्स, अब दूसरी वाली है, दूसरा एक्स मत समझो, ठीक है ना, x minus two x, so minus x minus eight, तो एक्स से एक्स गया, तो एक्स इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा बच्चों लोग, एक्स इज इक्वल्स टू हो जाएगा एट, बोले तो एट, ठीक है ना। सो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई अपने पास, एट आ गई। सो यानी कि नंबर ऑफ कार्स कितनी हो गई हमारे पास, एट हो गई, दैट्स ऑल। सो जैसा कि हम हर बार जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी देख लीजिए, हमारा ए ही आंसर आ रहा है, आप कभी गलत हो नहीं सकते तो हम कैसे गलत होंगे, ठीक है ना। सो इसका मतलब क्या हो गया कि टोटल नंबर ऑफ कार्स कितनी हो गई अपने पास, एट हो गई। क्लियर है बच्चों? चलिए सो हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे अगले सवाल के बारे में। दोबारा से अगर रिवाइज करना है इसको तो मैं करवा सकता हूँ कि अगर आप कार, नंबर ऑफ कार्स की बात करें, देखिए कार और बाइक दोनों मिलाकर के बीस थी, तो व्हील्स उन्होंने बोला भाई नंबर ऑफ कार, अगर आप कार की बात करें तो एक्स हो गई, वी अगर आप मोटरसाइकिल की बात करें तो कितनी हो गई, वाई हो गई, तो एक्स प्लस वाई कितना हो गया, ट्वेंटी। अब व्हील्स की बात करें तो एक कार में व्हील कितने, चार, तो एक्स कार में कितने हो गए, फोर एक्स, तो व्हील मोटर बाइक में कितने हो गए, टू वाई, तो टोटल कितने थे, छप्पन, तो फोर एक्स प्लस में टू वाई मिला दिया तो कितना हो गया, फिफ्टी सिक्स। इस तरीके से दो इक्वेशंस बन गए, दो इक्वेशंस को सॉल्व कर लिया, दैट्स ऑल। बढ़े आगे, अरे बोल दो बढ़े आगे। चलिए सो बढ़ते हैं हम लोग हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहता है, a man goes due to west. जब भी ईस्ट वेस्ट की बात आए सबसे पहले तो ऐसे बनाओ, ठीक है ना, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट। कहते हैं कि वो वेस्ट में गई पंद्रह मीटर, अब गई कि गया ये तो नहीं पता, मैन गया, ठीक है ना, तो यहाँ पर आप मान लो पंद्रह है। फिर वो बोलते हैं कि नॉर्थ में गए आठ, नॉर्थ में गए आठ, तो वो बोल रहे हैं कि how far from the starting point, यानी कि ये वाला, यानी ये तो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, यानी कि आपको ये वाला डिस्टेंस पता करना है, इसे एक्स मान लीजिए, तो ये तो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया ना, एट का स्क्वायर प्लस में फिफ्टीन का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में एक्स का स्क्वायर हो गया। ये कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर प्लस में दो सौ पच्चीस बच्चों, और ये कितना हो जाएगा एक्स का square. So x is equals to में कितना हो जाएगा अंडर रूट में सिक्सटी फोर प्लस में टू टू फाइव, यानी कि एक्स की वैल्यू बच्चों कितनी हो गई अंडर रूट में, अगर इसे मैं जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा मेरे पास नाइन आ गया, एट आ गया, टू आ गया। ये तो देखते ही आपको पता चल जाना चाहिए बच्चों कि ये सत्रह का स्क्वायर रूट है, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, कहीं सत्रह दे रखा है बच्चों, ये दे रखा है सत्रह, कितना आसान है। सो यानी कि हम लोगों ने बस यहाँ पर करा क्या है, हम लोगों ने सिंपल यहाँ पर पाइथागोरस लगाई है। अगर हम हैशटैग कॉन्सेप्ट की बात करें, हमारा हैशटैग कॉन्सेप्ट, तो हम लोगों ने बच्चों क्या करा है यहाँ पर, हम लोगों ने यहाँ पे लगाई है पाइथागोरस थ्योरम। ओके, सो चलिए जरा आगे की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल।
इसका सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। So what is the length of altitude of a equilateral triangle of side eight, मतलब कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी साइड जो है वो हमें एट दे रखी है, यानी कि आप लोग ये कह सकते हैं कुछ इस तरीके की बात, ये भी एट है, ये भी एट है, ये भी एट है। अगर आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना लेते हैं यहाँ पर, इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाने के बाद अगर आप एल्टीट्यूड डालते हैं तो ये मिड पॉइंट पे होता है। ये क्या होता है बच्चों, ये होता है आपका मिड पॉइंट। और मिड पॉइंट की बात करें तो ये भी चार और ये भी चार हो गया। अब इसकी कोई लेंथ पूछे, एल्टीट्यूड तो 90 डिग्री बनाता है, तो यानी कि यहाँ पर भी ये, ये क्या बन रहा है, ये अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक बच्चों राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। और राइट एंगल ट्रायंगल में हमको क्या मिल रहा है, हमको मिल रहा है ये आठ और ये चार, और यानी कि इसको मान लीजिए एक्स, तो यहाँ पर हैशटैग क्या हो जाएगा, कॉन्सेप्ट के नाम पर हैशटैग कॉन्सेप्ट हो जाएगा बच्चों पाइथागोरस थ्योरम। सारे बच्चे एक साथ बोलेंगे पाइथागोरस थ्योरम। तो यानी कि हम लोग यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, एक्स का स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में एट का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर यही तो है ना, एक्स का स्क्वायर प्लस में सोलह माइनस इज इक्वल्स टू में सिक्सटी फोर। सो एक्स का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में सिक्सटी फोर माइनस सिक्सटीन। तो अगर आप यहाँ से करेंगे तो आपके पास कितना हो जाएगा, साठ पचास पचास और दो और जाएँगे तो फोर्टी एट आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी एट रूट में आ जाएगी x की वैल्यू। तो x को क्या लिख सकते हैं, फोर्टी एट को हम लोग अपन लोग लिख क्या सकते हैं, आठ छः अड़तालीस, तो हम लोग सोलह तिया अड़तालीस लिख सकते हैं इसको। सोलह का रूट कितना होता है बच्चों, चार, और तीन का कितना बचेगा, ये तीन, तो फोर रूट थ्री आ रहा है कहीं पर, फोर रूट थ्री कहीं आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, सी पर आ रहा है। दोबारा से समझना है, दोबारा से समझाता हूँ कि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो साइड आठ दे रखी है तो आठ आठ आठ। एल्टीट्यूड का मतलब होता है कि वो इधर एक साइड से आके दूसरी साइड पर जाएगा, परपेंडिकुलर बनाएगा और मिड पॉइंट पर कट करेगा। सो मिड पॉइंट पर कट किया तो ये दोनों चार चार हो गए, और इसकी लेंथ बतानी थी तो, और ये 90 डिग्री पे आएगा तो यानी कि एक ये एक पाइथागोरस थ्योरम लगाने के लिए एक परफेक्ट राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा। आठ पता है, चार पता है, तो यही तो निकालना था। तो हम लोगों ने क्या किया कि इसको एक्स मान लिया, जब इसको एक्स माना तो एक्स स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में एट का स्क्वायर, हम लोगों ने इस तरीके से लगाया और हम लोगों ने कैलकुलेशन जब की तो हम लोगों को फोर रूट थ्री इसका आंसर बच्चों मिल गया। एंड आई होप आप सभी लोगों को ये सवाल भी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं बच्चों हमारे अगले सवाल की तरफ। उससे पहले देख लीजिए आंसर हमारा बिल्कुल करेक्ट है। ओके, सो बात करते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या है कि if the letters of the word Ramajun, Ramanujan, ठीक है, are put in a box, वो अपन लोग खेलते नहीं नाम लिखने वाला आर ए, तुम अपना भी लिखते हो या किसी और का भी लिखते होगे तुम, तो जो तुम लिखते हो वो तुम बॉक्स वॉक्स में डाल दिया तुमने अपन लोगों ने, ठीक है ना। One letter is drawn at random, the probability that the letter is A, बड़ी कमाल की बात है कि जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ प्रोबेबिलिटी क्या होगी। आ, अगर आप टोटल लेटर्स की बात करें तो कितने हो जाएंगे, एक, देखिए एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ डाल दिया आप लोगों ने, तो टोटल तो कितने हो गए नाइन। अब तुम्हें क्या है, तुम्हारे को ए निकालना है बाहर, तुम्हारे फेवर में क्या है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है, probability is all about favourable upon में total, probability is all about this, nothing else, है ना। सो अगर ऐसा है तो तुम्हारे, देखिए टोटल तो नौ है, तुम्हारे फेवर में है ए, लेकिन ए है कितने, एक, दो, तीन, यानी कि तीन ए तुम्हारे फेवर में, यानी कि तीन नंबर्स तुम्हारे फेवर में हैं, तीन, उस डब्बे में जो तीन चीजें डली हुई हैं वो तुम्हारे फेवर में, उनमें से कोई सा भी आएगा तुम्हारे, तुम जीत गए, तुम्हारी प्रोबेबिलिटी हो गई, तुम्हें वही चाहिए। तीन तुम्हारे फेवर में है, कैंसिल आउट करोगे तो वन बाय थ्री आ गया। बोलो आंसर। कितना सिंपल है बच्चों, ये बड़ा ही सिंपल सा है कि भाई ये सब तुमने इकट्ठे किए, तुमने एक जगह लिख रखे, तुमने एक जगह क्या कर रखे थे, लिख रखे, तुमने एक जगह लिख रखे थे, तुमने क्या किया, इनको इकट्ठा किया, इनको इकट्ठा कर डब्बे में डाल दिया, तो तुम्हें प्रोबेबिलिटी निकालनी है। अब तो नौ चीज़ें डली हैं तो टोटल कितने हो गए नौ, और तुम्हारे फेवर में वो तीन चीज़ें, तो थ्री अपॉन में नाइन हो गया आंसर, और थ्री अपॉन में नाइन को कैंसिल करते हैं वन अपॉन थ्री आता है। चलिए ज़रा आंसर मैच और कर लेते हैं एक बार, D, so one by three is the correct answer, देख लीजिए, ठीक है ना, अपन लोगों ने पहले ही निकाल लिया इसको। एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं, तुम लोगों से आगे कोई नहीं बढ़ पाएगा, इस बात की मैं गारंटी आप लोगों को दे रहा हूं, ठीक है। चलिए जरा बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ बच्चों। अगला सवाल क्या है, area of a sector, area of a sector, ये जैसे सेक्टर क्या होता है, सेक्टर कुछ इस तरीके से होता है बच्चों, ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है, इसको बोलते हैं हम लोग क्या, सेक्टर, इसको बोलते हैं हम लोग सेक्टर। सो बोल रहे हैं कि एरिया, एरिया ऑफ सेक्टर ये जो है इस पूरे का, अगर आप मान लीजिए ये आर है, ठीक है ना, वो बोल रहे हैं कि one by six of the area of the circle, ठीक है। तो अगर इस पूरे का एरिया कितना हो जाएगा, पाई बाय are का स्क्वायर। वो बोल रहे हैं ये इसका वन सिक्स्थ है, यानी कि अगर मैं इसकी बात करूं तो ये एरिया ऑफ सर्कल, पूरे एरिया सर्कल का वन बाय सिक्स है ना ये। फिर उसके बाद वो कहते हैं find the degree measures of its minor arc. Obviously ये माइनर ही है, ऑब्वियसली ये माइनर ही है, क्योंकि वन सिक्स्थ हो रहा है ना, तो वन सिक्स तो बहुत छोटा हो गया, यानी कि बचा हुआ क्या है, बचा हुआ कितना है, फाइव बाय सिक्स एरिया है, है ना। अब मुझसे अगर ये पूछा जा रहा है कि कितना एंगल है, अब मुझे एक बात बताओ आप लोग कि अगर आप लोगों को पता है कि जो पूरा एरिया है वो कितना है, पाई आर का स्क्वायर है। अब जो चीज़ है आपके पास वन बाय सिक्स है, क्या आप लोगों को पता है एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है? एरिया ऑफ सेक्टर बच्चों क्या कितना होता है एरिया ऑफ सेक्टर? अगर आप लोग यहाँ पर देखें एरिया ऑफ सेक्टर होता है अपने पास थीटा अपॉन में 360 इंटू में पाई आर का स्क्वायर होता है। तो देखिए पाई आर का स्क्वायर तो अपनी जगह पर ही है, तो बचा हुआ कितना है, सिर्फ इतनी सी चीज बची हुई है। बहुत बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को, बहुत ध्यान। अब इन दोनों को क्या कर देते हैं अपन लोग, इक्वेट कर देते हैं। यहाँ पर क्या बचा हुआ है, वन बाय सिक्स, और इधर कितना लिखा हुआ है, थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी लिखा हुआ है, है ना। इस चीज़ को यहाँ ले आते हैं, तो इस चीज़ को यहाँ लेकर के आऊँगा तो थ्री सिक्सटी अपॉन में कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। कैंसिल आउट करोगे तो सिक्सटी नहीं आ जाएगा, तो एंगल कितना आ रहा है, सिक्सटी आ गया। तो यानी कि एंगल कितना होना चाहिए, बी होना चाहिए, बी ऑप्शन मतलब करेक्ट होना चाहिए। अगर आप लोग दोबारा से समझो तो मैंने क्या किया, एरिया ऑफ सेक्टर लिखा है यहाँ पे। एरिया ऑफ सेक्टर ये होता है थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी पाई आर का स्क्वायर। उन्होंने मेरे से बोला कि एरिया ये जो है ये ये एक्चुअल में कितना है, इसका area of area of sector ये कितना है बच्चों, पूरे एरिया का वन सिक्स्थ है, तो पाई आर का स्क्वायर डिवाइड बाय सिक्स हो गया ये। अब मैं इसको इसके कंपैरिजन में तो कर सकता हूँ, ये भी तो एरिया ऑफ सेक्टर है, ये भी एरिया ऑफ सेक्टर है। तो अगर आप इन दोनों को इक्वल भी कर दोगे, जरा थोड़ा समझो मेरी बात को, देखो इससे तो ये चीज गायब ही हो गई ना भाई, इससे तो ये चीज गायब ही हो गई। अब तुम्हें सिर्फ थीटा की वैल्यू निकालनी है, निकाल लो यहाँ से, सिक्सटी आ रही है, ये मैंने यहाँ पे निकाल के दिखाई। तो आंसर कितना आना चाहिए बच्चों, सिक्सटी डिग्री, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पर B is the correct answer, ठीक है ना। सो आई होप आप लोगों को ये वाला सवाल भी अच्छे समझ में आया होगा, बट रुकना नहीं है अपन को, अभी थोड़े से और सवाल हैं। आइए जरा अगले सवाल की तरफ बात कर लेते हैं। A vertical stick 20 metre long cast a shadow 10 metre long on the ground, ठीक है जी। एक ये स्टिक है, ट्वेंटी मीटर है और इधर की तरफ है, तो अगर शेडो की बात करें तो टेन आ रही है, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। At the at the same time a tower cast a shadow 50 metre long, what is the height of the tower. चलिए जरा सुनते हैं। मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ कि इसकी जो शेडो आ रही है वो मान लीजिए यहाँ पर टेन आ रही है, ठीक है, ठीक है जी। यहाँ पर कोई भी एक एंगल बन रहा होगा पर्टिकुलर, उसी सेम टाइम पर कि वहां पर एक टावर भी है, उसकी शेडो कितनी जा रही है, उसकी शेडो जा रही है बच्चों पचास। ये चीज़ अपन को नहीं पता, लेकिन अब क्योंकि उसी सेम टाइम पर है तो एंगल सेम ही बन रहा होगा यहाँ पर, क्योंकि सेम टाइम पर एक ही जगह से धूप पड़ रही होगी तो हर जगह सेम ही धूप पड़ रही है, ठीक है ना। उसी सेम टाइम पर अगर वो टावर पर भी जा रही है तो फिफ्टी की शेड बना रही है। तो अब अब यहाँ पर अब कितना होगा, आंसर कितना होगा? सो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि एक्चुअल में यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन थीटा कितना हो जाएगा बच्चों, परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ट्वेंटी बाई टेन हो जाएगा। और यहाँ पर अगर आप लोग बात करेंगे टेन थीटा क्या हो जाएगा, क्योंकि अगर आप लोग देखें तो ये कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस ही तो होता है, हाइपोटेनस से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर भी टेन थीटा कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा। परपेंडिकुलर पता ही नहीं है, बेस पता है पचास है। लेकिन तुम एक बात जरा ध्यान से समझ रहे हो तो एंगल तो दोनों पे ही सेम बन रहा है, तो टेन थीटा तो मैं दोनों के बराबर कर सकता हूँ, तो यानी कि twenty by ten is equals to में एक्स बाय फिफ्टी।
इससे ये गायब हो गया, पचास यहाँ आ गया तो कितना हो जाएगा बच्चों, सौ नहीं हो जाएगा ये, पचास दो दो के बाद जाएगा तो सौ एक्स आ गया, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है बच्चों, हंड्रेड। कहीं पे हंड्रेड दे रखा है, दे रखा है, बिल्कुल हंड्रेड दे रखा है, हंड्रेड कैसे नहीं देंगे ये। सो आप बात समझ में आई, मतलब कुछ नहीं है कि एक इधर की तरफ से एक वो था, कोई स्टिक थी बीस मीटर की थी तो शेडो दे रही थी दस मीटर की, उसी सेम टाइम पर थोड़ा सा आगे देखो तो यहाँ पे एक टावर था वो पचास की शेडो दे रहा था। कुल मिला के देखा जाए तो या इसका हाफ यहाँ आ रहा था, तो वैसे भी आप यहाँ पर भी बोल सकते थे ये किसका, पचास किसका हाफ हो सकता है, हंड्रेड का हो सकता है, है ना। क्लियर है बच्चों बात? सो आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। सो बढ़ते हैं हम लोग हमारे अगले सवाल की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल हमसे क्या कहता है। हमारा अगला सवाल बच्चों हमसे कहता है कि व्हाट इज द सोल्यूशन, ध्यान से सुनिएगा कि what is the solution of the pair of linear equation thirty seven x plus में forty three y is equals to में one twenty three, forty three x plus में thirty seven y is equals to में वन वन सेवन। बहुत सारे बच्चे इस सवाल को करने में ये गलती करते हैं कि आ, इन्हें एलिमिनेट करने बैठ जाते हैं अभी से ही, पहले स्टेप से ही। मत करो इसे एलिमिनेट, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टायरिंग हो जाएगा आप लोगों के लिए। मैं आप लोगों को इसका एक ईजी वे बताता हूँ। करो क्या, आप क्या करो, सबसे पहले तो दोनों को ऐड कर दो, सबसे पहले दोनों को ऐड कर दो। तो देखो दोनों को ऐड करने से क्या मिलेगा, इसे जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हासिल लगा एक, तो यहाँ पे आ जाएगा अस्सी एक्स। इन दोनों को जोड़ोगे तो अगेन फिर से आ, कितना आ जाएगा, अस्सी एक्स ही आ जाएगा, अस्सी ही आएगा, हाँ अस्सी आ जाएगा, अस्सी वाई आ गया। इन दोनों को जोड़ोगे तो यहाँ पर बना देगा क्या एक सौ बीस, और एक सौ बीस में एक सौ बीस जोड़ोगे तो दो सौ चालीस। तो एग्जैक्टली दिख रहा है कि आप अस्सी कॉमन निकाल सकते हैं। यहाँ से कॉमन निकालेंगे अगर आप अस्सी तो एक्स प्लस वाई आ जाएगा, यहाँ से निकालेंगे अगर आप अस्सी तो एट्टी इंटू में थ्री लिखेंगे, अस्सी से अस्सी गया तो एक्स प्लस वाई कितना आ जाएगा बच्चों, थ्री। देखो कितनी छोटी इक्वेशन बन गई। और यहीं पर अभी आप घबराना मत, मैं अभी आप लोगों को एक चीज़ और भी बता रहा हूँ कि आप एक और काम करें, आप एक और काम क्या करें, आप सब्ट्रैक्ट भी करें इसे। जब आप सब्ट्रैक्ट करेंगे बच्चों तो थर्टी सेवन एक्स माइनस में, सॉरी प्लस में forty three y is equals to में one twenty three and forty three x plus में thirty seven y is equals to में वन वन सेवन। माइनस अगर आप करते हैं तो फोर्टी थ्री में से अगर थर्टी सेवन गए तो ऑब्वियसली नेगेटिव आएगा। सो आप कितना कर सकते हैं, माइनस का सिक्स एक्स। यहाँ से क्या कर सकते हैं आप लोग माइनस, यहाँ से अगर आप लोग माइनस करेंगे तो प्लस का सिक्स वाई आ जाएगा, यहाँ से कितना आ जाएगा, माइनस का सिक्स आ जाएगा बच्चों, क्योंकि आप नो नहीं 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 प्लस का सिक्स आ जाएगा, ठीक है। सो अगर आप लोग यहाँ से ध्यान से देखना चाहें तो आपके पास अगर आप सिक्स कॉमन निकाल दें तो आपके पास माइनस एक्स प्लस में वाई इज इक्वल्स टू में सिक्स इंटू में वन, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, ये आपके पास क्या हो गई minus x plus y is equals to में वन, ये आपके पास एक दूसरी इक्वेशन हो गई।
तो दो इक्वेशंस मिल गई मुझे। मैंने एक बार इन दोनों को ऐड करा तो ये मिली, मैंने एक बार दोनों को सब्ट्रैक्ट करा तो ये मिली। अब छोटी छोटी इक्वेशंस मिल गई। छोटी छोटी इक्वेशंस क्या होती है, आंसर जल्दी निकाल देती हैं। तो चलिए ज़रा इस वाली इक्वेशन की बात कर लेते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा कलर दूसरा ले लेता हूँ बच्चों, सो that, uh, आप लोग भी थोड़ा सा बोलेंगे यार बहुत देर हो गई सर, कुछ और रंग ले लो। बोलोगे लिया भी तो क्या ही लिया, चलो वाइट ले लेता हूँ, ठीक है, गुस्सा मत करो। तो अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, x plus y is equals to में थ्री माइनस एक्स प्लस में वाई इज इक्वल्स टू में कितना है वन। अगर आप दोनों को बच्चों जोड़ देते हैं, प्लस कर देते हैं अगर दोनों में, तो कितना हो जाएगा, एक्स से एक्स गया तो कितना हो जाएगा two y is equals to में कितना आ जाएगा फोर, इसे कैंसिल कर देंगे तो वाई इज इक्वल्स टू में कितना आ गया टू, सिंपल। अच्छा अब देखो तुम्हें पता है कि माइनस एक्स प्लस वाई कितना है वन था। अब तुम चाहो तो वाई की वैल्यू तो तुम्हें पता है, तो कितना कर सकते हो, प्लस में टू इज इक्वल्स टू में वन, दो को वहाँ भेज दोगे तो minus x is equals to में कितना हो जाएगा one minus two, so minus x is equals to में माइनस वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई प्लस वन। सो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है बच्चों, प्लस वन आ रही है और वाई की वैल्यू टू आ रही है। एक्स की वैल्यू प्लस वन, वाई की वैल्यू टू, तो यानी कि यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। और अगर हम लोग आंसर चेक करें तो आंसर भी हमारा बच्चों कितना आ रहा है डी। इसका मतलब ये हो गया कि इस तरीके जो बड़े-बड़े सवाल होते हैं इन्हें ऐसे भी कर सकते हैं। बहुत बड़ा सवाल था बच्चों, अगर आप इनके कोफिशिएंट्स को सेम करने जाते हैं तो बहुत दिक्कत होती। तो इसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर क्या किया, दोनों को एक बार ऐड करके लिख दिया, एक बार सब्ट्रैक्ट करके लिख दिया, तो छोटे-छोटे बन गए, है ना। और खासकर तब जब जो यहाँ लिखा हो वही यहाँ लिखा हो, जो यहाँ लिखा हो वही यहाँ लिखा हो, मतलब जो एक बार एक्स में लिखा है वो एक बार वाई में लिखा है, जो वाई में लिखा है वो एक्स में लिखा है। अगर इस तरीके से हो तो जरूर करना है, ठीक है ना। सो आई होप आप लोगों को ये वाला सवाल भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इसी के साथ हमारा सेक्शन भी बच्चों एंड होता है। अब हम लोग शुरू करते हैं सेक्शन सी। तो चलिए स्टूडेंट्स आगे की तरफ बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे अगले यानी कि नेक्स्ट सेक्शन के बारे में, जो कि है हमारे पास सी सेक्शन। इसमें भी आप लोगों को दस क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन आप लोगों को के पास आज़ादी होगी कि आप इसमें से सिर्फ आठ कर सकते हैं। तो चलिए ज़रा डिस्कस करते हैं ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं और हमें इन्हें किस तरीके से सॉल्व करना है। आइए ज़रा बात कर लेते हैं। हम लोग यहाँ पे पहला सवाल देख लेते हैं अपना। एक्चुअल में यहाँ पर आप लोगों को, अ, केस स्टडीज मिलेंगी, केस स्टडीज दो मिलेंगी, दोनों केस स्टडीज में पांच पांच क्वेश्चन मिलेंगे, आप कोई से भी आठ क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि आप लोग एटलीस्ट चार चार करें, क्योंकि, अ, एक में से, या फिर आप एक ही में से पांच कर दें फिर एक में से तीन करें, क्योंकि आप लोगों को दोनों के दोनों, अ, केस स्टडी तो पढ़नी ही पड़ेंगी, क्योंकि ऐसा तो है नहीं पांच क्वेश्चन करने हैं, आठ क्वेश्चन करने हैं, तो दोनों की दोनों केस स्टडीज पढ़नी है। सो आइए जरा केस स्टडीज के ऊपर ध्यान देते हैं। कहते हैं कि Pacific ring of a fire, the Pacific ring of fire is a major area on the basin of the Pacific Ocean where many earthquakes and, uh, volcanic eruptions occur. In a large Horseshoe shape. It is associated with a nearly continuous series of oceanic uh, trenches, volcanic arcs and volcanic belts and plate movements. But uh, ये सब चीज़ें सिर्फ बातें हैं और इसमें कुछ भी नहीं होना है। इट्स ऑल अबाउट दिस कि आप लोगों को मेनली तो आप लोगों को यहाँ पर ये जो मेन फोकस है इसके ऊपर ध्यान देना है। आप लोगों को 41 से 45 तक इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस दिए जाएंगे। मैं आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा, आप लोग इस चीज़ का थोड़ा सा अगर ध्यान रखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। ज़रा देखिएगा, मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर। देखिए बेसिकली यहाँ पर ये जैसे ए है, डी है, एम है, बी है, इस तरीके की ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर फोकस करनी होंगी, जो कि मैं आप लोगों को एक एक करके बताऊंगा यहाँ पर। जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पर बात करें, जैसे फॉर एग्जाम्पल जो चीज़ लिखने वाली है यहाँ पर, जो हमें लिख लेनी चाहिए, जैसे कि ए है, तो ए क्या है हमारे पास, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। देखिए ज़रा इस साइड कुछ भी नहीं लिखा है, ए यहाँ पर लिखा, ए है हमारे पास वन फोर, वेरी गुड। बी है हमारे पास बच्चों, बी जो है हमारे पास वो है फोर जीरो, ओके। फिर इसके बाद बच्चों सी कितना है हमारे पास, ये रहा सी, सी आ जाएगा हमारे पास सेवन वन, सी हो जाएगा हमारे पास सेवन वन। डी हमारे पास है बच्चों एक दो तीन और पाँच, so three five, this is our D, ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या कह रहे हैं हमसे, एम, एम क्या है हमारे पास two three, what is M for us, two three. ये चीज़ ऐसे कुछ पॉइंट्स बोल दिए उन्होंने हमसे। अब वो हमसे जो चीज़ बोलेंगे हमें वो चीज़ें फाइंड करनी होंगी एंड हम वो सारी की सारी चीज़ें जो है बहुत अच्छे से आराम से फाइंड कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं आने वाली है। ये बेसिकली कोऑर्डिनेट का क्वेश्चन है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, तो आराम से हम लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। ज़रा देखिए किस तरीके से सॉल्व करना है। अगर आप लोग ध्यान दें तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर कुछ चीज़ें, अब इनको किस तरीके से सॉल्व करना है, ये पॉइंट्स आप लोगों को ध्यान में रखने होंगे, ठीक है। लिख लीजिए एक जगह पर, आगे की तरफ बढ़ता हूँ। बात करते हैं कि the distance between point A and B, A और बी के बीच में डिस्टेंस बताना है। तो मैं आप लोगों को बात कहना चाहूंगा बच्चों, अगर ए और बी के बीच में कोई डिस्टेंस पूछता भी है आपसे तो आप कैसे बताएंगे। ए और बी के बीच में डिस्टेंस आप इन दोनों के बीच में, ए एंड बी के बीच में, देखिए वन फोर एंड फोर जीरो, देखिए जरा one four and four zero, distance क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस होता है एक्स टू माइनस में एक्स वन का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का होल स्क्वायर। तो अंडर रूट में ही अगर रखें तो फोर माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस में जीरो माइनस फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा, अंडर रूट में थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर हो जाएगा, विच मीन्स नाइन प्लस में सिक्सटीन हो जाएगा, यानी कि अंडर रूट में ट्वेंटी फाइव विच मीन्स फाइव, तो यानी कि पांच यूनिट इसका आंसर आ जाएगा बच्चों। आप लोग खुद से देख सकते हैं कितना इजी है इस इन, इस तरीके के क्वेश्चंस को करना। यहाँ पर कोई बहुत बड़ी दिक्कत आ नहीं रही है, सिंपल डिस्टेंस फॉर्मूला लगा। इवन आगे चल करके भी कोई बहुत बड़ा काम हम लोगों को यहाँ पर नहीं करना होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कहता है find a relation between x and y such that the point x y is equidistance. वो बोल रहे हैं कि हमें एक रिलेशन पता करना है, कैसा रिलेशन, जो कि point C and point D. अगर मैं सी और डी की बात करूं तो सी क्या है हमारे पास सात एक और डी कितना है तीन पांच।
सात एक और तीन पाँच। मुझे कुछ एक्स वाई ऐसा चाहिए कि इन दोनों से इक्विडिस्टेंस पर रहे। एक्स वाई के बीच में एक ऐसा रिलेशन चाहिए मुझे। अगर मुझे रिलेशनशिप चाहिए तो मैं क्या करने वाला हूँ, इनके बीच में भी डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दूंगा, इनके बीच में भी। अब बच्चों क्योंकि ये इक्विडिस्टेंस दिखा रहा है तो इक्विडिस्टेंस का मतलब क्या है कि मैं डिस्टेंस को मुझे बराबर रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर ये सी है, ये डी है, इसको मैं कुछ भी एक मान लेता हूँ, जेड मान लेता हूँ। तो अगर इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो कैसे निकालूंगा, एक्स माइनस में सेवन का होल स्क्वायर प्लस में वाई माइनस में वन का होल स्क्वायर। सिमिलरली इसको बराबर रखना होगा मुझे किसके बच्चों, बराबर रखना होगा इन दोनों के, एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस में वाई माइनस में बच्चों कितना आ जाएगा, फाइव का होल स्क्वायर। अब अगर आप स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे तो रूट हट जाएगा, है ना। अब जरा देखिए इनको ओपन करता हूँ, एक्स का स्क्वायर प्लस में फोर्टी नाइन माइनस में फोर्टीन एक्स, इसे ओपन किया, स्क्वायर रूट हट चुका है स्क्वायरिंग बोथ साइड से। यहाँ आ जाएगा वाई स्क्वायर प्लस में वन माइनस का टू वाई। यहाँ बात करें तो आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में नाइन माइनस में six y, six x, six कितना आ जाएगा बच्चों, एक्स आ जाएगा, प्लस में वाई स्क्वायर प्लस में पच्चीस माइनस में टेन वाई आ जाएगा यहाँ पर। अगर आप लोग देखें तो अब यहाँ से देखिए क्या पता चल रहा है कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर गायब, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर गायब। अब अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो कुछ कुछ चीजें हम लोग यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर आराम से। माइनस का फोर्टीन एक्स यहाँ पर आ गया आपके पास, इसके बाद कितना आ जाएगा यहाँ पर फोर्टी फाइव, फोर्टी नाइन और वन को जोड़ेंगे तो फिफ्टी आ गया यहाँ पर, माइनस का टू वाई। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर नाइन एंड ट्वेंटी फाइव को जोड़ेंगे तो आ जाएगा थर्टी फोर, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का सिक्स एक्स और आपके पास बचेगा बच्चों माइनस का टेन वाई। रिलेशनशिप आपको यहाँ पर दिख रही है। अब मैं माइनस टेन वाई को इधर की तरफ भेज रहा हूँ, इधर की तरफ लेकर के आ रहा हूँ, तो माइनस टेन वाई इधर आएगा बच्चों कितना आ जाएगा प्लस का टेन वाई। अब प्लस का टेन वाई माइनस के दो वाई से जुड़ेगा तो कितना आ जाएगा प्लस का एट वाई। ये चौंतीस देखिए प्लस का है, इधर आएगा बच्चों कितना हो जाएगा माइनस का, तो पचास माइनस चौंतीस करोगे कितना आ जाएगा सोलह बचेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर चौंतीस यहाँ लेकर के गया तो पचास में से माइनस करेंगे चौंतीस, कितना आ जाएगा आप लोगों के पास सोलह। अब माइनस चौदह यहाँ पर है, इसको यहाँ लेकर के आऊंगा प्लस का छह हो जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा माइनस का एट, माइनस का एट एक्स, माइनस का एट एक्स प्लस में। अब अगर आप लोग यहाँ से चाहें तो नेगेटिव कॉमन ले सकते हैं। अगर आप लोग नेगेटिव कॉमन लेंगे बच्चों तो आपके पास बचेगा एट एक्स माइनस में एट वाई माइनस में सोलह इक्वल टू में जीरो। ये देख लीजिए। अब अगर आप चाहें तो इसमें से दो कॉमन भी निकाल सकते हैं, दो कॉमन निकाल देंगे तो आपके पास सॉरी एट, एट कॉमन निकाल सकते हैं। अगर आप एट कॉमन निकाल देंगे आपके पास बचेगा एक्स माइनस वाई माइनस में टू इक्वल टू में जीरो आ जाएगा। तो ultimately x minus y minus two equal to zero. तो देख लेते हैं ज़रा कहाँ पर आ रहा है।
सो पहला ही वाला ही ऑप्शन बन रहा है बच्चों, पहला वाला ही ऑप्शन बन रहा है, टू को उधर भेज दूंगा तो ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। बड़ा ही सिंपल है। जब कभी भी इक्विडिस्टेंस दे रखा हो, रिलेशन बनाना हो, इक्वेशन बनानी हो, रिलेशन इक्वेशन एक ही बात होती है। अगर आपको करना हो तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाइए, यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाइए, रूट में दे रखा होगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड करिए, रूट हट जाएगा और सारी चीजें आसान हो जाएंगी। स्क्वायर की टेंशन मत लीजिए, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर सब गायब हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल हमसे क्या डिमांड करता है। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री हम लोगों से क्या कहता है, फोर्टी थ्री बच्चों हम लोगों से कहता है कि द फॉल्ट लाइन, ध्यान से देखिएगा, the fault line divides the line joining. देखिए जरा भाई, ये वन थ्री है पॉइंट एक और ये वाला पॉइंट है टू सेवन, ठीक है ना। अब एक लाइन जो है इन दोनों को इस तरीके से कर रही है और इसका लाइन का लाइन है क्या ये एक्चुअल में, थ्री एक्स प्लस में वाई माइनस में नाइन इक्वल टू में जीरो। वो बोल रहे हैं कि ये डिवाइड कर रही है इसको, तो कितना मतलब क्या रेशियो रहने वाला है इसका। देखिए जब कभी भी आपको रेशियो नहीं पता होता है तो आप रेशियो क्या मानते हैं बच्चों, आप के रेशियो वन मानते हैं। आप ये मान करके चलिए कि ये यहां पर कहीं आया होगा और इसमें के रेशियो वन बना लिया होगा, थोड़ी देर के लिए मानिए। जब आपको ये बात पता चल जाएगी के रेशियो वन है, आपको पॉइंट नहीं पता, मैं मान रहा हूं बात, लेकिन आप के की फॉर्म में पॉइंट तो बना सकते हैं। और क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इसकी इक्वेशन क्या है, ये है, तो इस लाइन पर आने वाला ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट तो बच्चों इस वाली लाइन पर भी है ना, इसको अगर इसमें पुट कर दूंगा तो आंसर मिल जाएगा। और इस वाले पॉइंट को in form of, in form of K निकाल लूंगा बच्चों एवरीवन। बड़ा इजी हो गया ये तो, क्योंकि इन्होंने बोला ये दो पॉइंट थे, यहां से लाइन आ रही थी, मैंने बोला कि इसको ना बीच में जिस पॉइंट पे कट कर रहा है के रेशियो वन मान लो कि के रेशियो वन में कर रहा है, तो इन दोनों पॉइंट से ये वाला जो बीच वाला पॉइंट है जहां से लाइन कट करके जा रही है वो वाला पॉइंट के की फॉर्म में आ जाएगा, और उस पॉइंट को इस इक्वेशन में रख दो, के की वैल्यू निकल जाएगी एक्स और वाई की जगह पर। जरा देखो मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि आपको ये तो पता ही है कि फॉर्मूला कैसे लगाएंगे, तो फॉर्मूला लगाने का क्या तरीका हो जाएगा, फॉर्मूला लगाने का तरीका हो जाएगा टू इंटू में के प्लस में, अब के रेशियो वन था तो वन इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, वन इंटू में वन अपॉन में के प्लस वन आ जाएगा इंटू में। अब मतलब ब्रैकेट कोमा लगाने के बाद अब वाई की बात करेंगे तो वाई वन की मल्टीप्लाई हो जाएगी तो वाई टू के साथ, तो यहाँ सेवन आ जाएगा प्लस में, फिर उसके बाद इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी आ, किसके साथ, सॉरी के की मल्टीप्लाई हो जाएगी, सॉरी के की मल्टीप्लाई हो जाएगी सेवन के साथ, तो सेवन के आ जाएगा, प्लस में आपके पास आ जाएगा three divide by K plus one. अब ये वाला जो पॉइंट है बच्चों, ये वाला पॉइंट तो यही हो गया, हम लोगों ने ये वाला पॉइंट निकाल लिया भाई, ये वाला पॉइंट आपको पता है ना, एम एक्स टू प्लस में एन एक्स वन अपॉन में M plus N, M Y two plus N Y one upon में एम प्लस एन, ये तो आप लोगों को पता ही है। मैंने यही, यही फॉर्मेट इसमें लगाया है, ठीक है ना। ये मेरा देखिए, ये मेरा m1 है, ये x2 है, ये यहाँ पर क्या, ये यहाँ पर क्या हो गया, x1 हो गया। इस तरीके से y के साथ भी किया। अब इस वैल्यू को मैं इसमें पुट कर दूंगा, जरा देखिए इसमें अगर मैं पुट करता हूं तो क्या आएगा, x की जगह पे लिख सकता हूं क्या थ्री, x की जगह पे लिख सकता हूं मैं two k plus one divide by k plus one. Similarly plus y, y की जगह पे बच्चों लिख सकता हूं सेवन के प्लस में three divide by k plus one. Equal, इसको नाइन को उधर भेज दूंगा तो क्या हो जाएगा, इक्वल टू नाइन हो जाएगा बच्चों। ये मैंने ऐसा क्यों किया, ताकि मैं नीचे से के प्लस वन कॉमन लेकर के इसके पास भेज दूं। अब देखिए दोनों के नीचे के प्लस वन है, के प्लस वन अगर नाइन से मल्टीप्लाई होने जाएगा तो ये क्या बना देगा, नाइन के प्लस में नाइन बना देगा, नहीं बना देगा भाई, के प्लस वन नाइन में जाएगा तो नाइन के से भी मल्टीप्लाई होगा, वन से भी मल्टीप्लाई होगा, तो क्या नाइन के प्लस में नाइन। अब तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स के प्लस में थ्री आ जाएगा, ठीक है, और प्लस में सेवन के प्लस में थ्री लिखा ही है। अब इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, छः और सात तेरह, तेरह के प्लस में छः इज इक्वल्स टू में नाइन के प्लस में नाइन। अब नाइन को यहाँ लाएंगे तो तेरह में से नौ गए बच्चों, कितने बचे आप लोगों के पास, फोर के। छः को वहां भेज देंगे तो कितने बचे आपके पास, नाइन माइनस सिक्स यानी कि थ्री, यानी के की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई, थ्री बाय फोर आ गई। तो देखो थ्री बाय फोर कहीं ऑप्शन दे रखा है, थ्री बाय फोर तो नहीं दे रखा है, एक्चुअल में के की वैल्यू आई है three by four, if I am not wrong, हाँ जी बिल्कुल थ्री बाय फोर आई है के की वैल्यू। तो थ्री बाय फोर कहीं पर दे रखा है, यहाँ पर दे रखा है, लेकिन एक्चुअल में के रेशियो वन है, सो के रेशियो वन है तो यही थ्री बाय फोर हो गया, तो अल्टीमेटली थ्री रेशियो फोर हो गया ये। सो कितना रेशियो हो गया इंटरनली, जो रेशियो पूछना था वो थ्री रेशियो फोर आ रहा है आप, आपके पास। और यहाँ पर देखिए आंसर भी यही दे रखा है ए, और हम लोगों ने ये चीज़ निकाल ली। बड़ा ही सिंपल है बच्चों, जितना इसको सिंपल समझोगे। दो पॉइंट थे, उन दो पॉइंट से एक लाइन पास कर रही थी, वो पॉइंट बताना था, तो वो पॉइंट हमने रेशियो की फॉर्म में लिया और के निकाल लिया वहां से। अब क्योंकि वो लाइन पता थी तो उस लाइन में पुट कर दिया जा करके, क्योंकि वो लाइन तो सेटिस्फाई करेगा ही करेगा, ये पॉइंट जब उस लाइन पर है तो सेटिस्फाई करेगा, उसको सेटिस्फाई करवाया और आंसर मिल गया। चलिए बढ़े आगे की तरफ बच्चों, आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। The distance between M and X axis, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एम पता होना चाहिए हमें। अब एम कितना है अपने पास, एम है अपने पास टू थ्री, ठीक है, एम है अपने पास बच्चों कितना, टू थ्री। एक्स एक्सिस से इसका डिस्टेंस निकालना है, देखिए टू थ्री दे रखा है आपको, और एक्स एक्सिस से अगर आप डिस्टेंस निकालना चाहते हैं, ठीक है ना, एक्स एक्सिस से आप लोग डिस्टेंस निकालना चाहते हो तो कितना हो जाएगा, मुझे एक बात बताइए, टू थ्री कहां पर होगा, एक दो तीन चार, इस तरीके से यहां कहीं पर होगा। तो अगर आप एक्स एक्सिस से इसका डिस्टेंस देखेंगे तो बच्चों यहीं से देख के पता चल जाना चाहिए तीन, अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से समझेंगे तो आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पर अगर टू थ्री लिख दिया तो देखिए एक्स एक्सिस से इसकी दूरी कितनी है भाई, एक्स एक्सिस में दो चला है लेकिन एक्स एक्सिस से दूर कितना गया है, तीन ही तो गया है। तो एक्स एक्सिस से इसकी कितनी दूरी हो गई बच्चों, एक्स एक्सिस से तीन हो गई, तो अल्टीमेटली आंसर कितना आ गया, सी। और यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं इसका आंसर कितना आ रहा है बच्चों, सी आ रहा है। क्लियर है? चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे की तरफ, देखते हैं हमारा अगला वाला सवाल। What are the coordinates of the country lying on the mid point of, इन दोनों के ए और डी के मिड पॉइंट पर, कंट्री ए और कंट्री डी। तो चलिए जरा ए और डी के पॉइंट्स पता कर लेते हैं, ए और डी के पॉइंट्स पता कर लेते हैं बच्चों। तो एक चार तीन पाँच, एक चार तीन पाँच, एक चार और तीन पाँच। अगर इनका मिड पॉइंट मुझे निकालना है, मिड पॉइंट अगर मुझे निकालना है तो वो क्या होता है, X one X two divide by two, Y one Y two divide by two, यही होता है। आइए जोड़ लीजिए, one plus three divide by two and four plus five divide by two, तो आ जाएगा आपके पास four by two nine by two and you will get two by two comma nine by two. तो वो तो आ गया आपके पास बी, और देख लीजिए यहाँ पर बी ही आंसर आप लोगों को दे रखा है। सो कुल मिलाकर के अगर हम लोग बात करें तो हम लोगों ने जो हमारा पहला केस स्टडी था, सारे क्वेश्चन करे, सबका सूपड़ा साफ कर दिया हम लोगों ने मिलकर के। अब इसी तरीके से आगे बढ़ना है और बात करनी है अपने अगले केस स्टडी के बारे में। तो विदाउट एनी ब्रेक बढ़ते हैं आगे की तरफ। हम लोग देखते हैं कि यहां पर अब कुछ पॉलिनोमियल टाइप दे रखा है। डरना नहीं, डरना नहीं क्वेश्चन से, क्वेश्चन बहुत हलवा वाले आने वाले हैं और इन क्वेश्चंस में तो कुछ भी नहीं करना होता है। आ जाओ जरा बात करते हैं। कहते हैं polynomials are everywhere, they play a key role in the study of algebra, in analysis and on the whole many mathematical problems involving them. Since polynomials are used to describe curves of various types, engineers use polynomials to graph the, uh, curves of roller coasters. ठीक है, अब यहाँ पर 46 से 50 तक बताने, मैं आपको बता रहा हूँ जो भी स्टार्टिंग में लिखा होता है जस्ट यूजलेस, कुछ काम नहीं होना उससे, बस आपको एक पिक्चर से पता चल जाएगा कि हाँ ये ना इससे रिलेटेड कुछ बात करने वाले हैं, nothing else, truly nothing else. ठीक है ना। चलिए जरा बात करते हैं। कहते हैं कि द रोलर कोस्टर, इसको तुम लाइन को ही छोड़ दो रोलर कोस्टर की, ठीक है ना। By the following graph then the name of type of the polynomial, name of the type of the polynomial. भाई ये एक जगह कट कर रहा है, दो जगह, तीन जगह, तीन जीरोस आ रहे हैं, तो उसको क्या कहते हैं भाई? लीनियर थोड़ा ना बोलेंगे ना, क्वाड्रेटिक, ऑब्वियस सी बात है क्यूबिक बोलेंगे। क्यों? क्योंकि तीन जीरोस आ रहे हैं बच्चों, तीन के लिए क्यूबिक है ना। चलिए सो आगे की तरफ बढ़ जाते हैं, बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। तो देखते हैं हमारा अगला सवाल। अगला सवाल हमसे क्या कहता है, रोलर कोस्टर छोड़ दो तुम इसे, ठीक है ना। y is equal to P x दे रखा है, has more than three distinct zeros, तीन से ज्यादा जीरोस किसमें? तीन से ज्यादा जीरोस का मतलब क्या है पहले ये बताओ। मतलब कि एक्स एक्सिस पर तीन से ज्यादा बार कट करे।
ये तो कोई भी बता देगा, नहीं कर रहा। क्या ये कर रहा है? अरे नहीं कर रहा, एक ही बार तो कर रहा है। ये एक दो तीन नहीं कर रहा, अब बचा भी यही है और कर भी रहा है। ये देखो एक दो तीन चार, तो यानी कि डी क्या हो गया हमारा आंसर बच्चों। देखो कितना बिल्कुल हलवा क्वेश्चंस, बस कॉन्सेप्ट पता होनी चाहिए। आइए जरा अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल है बच्चों हमारे पास कि इस तरीके का कुछ दे रखा है आपके पास, पी एक्स का क्यूब प्लस में क्यू एक्स का स्क्वायर आर एक्स प्लस में एस। तो वो कह रहे हैं कि कौन सी चीज ऑलवेज ट्रू होनी चाहिए अगर ये एक क्यूबिक बनानी है हमें। तो देखिए क्यूबिक बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको क्यूबिक बनाने के लिए हमेशा एक चीज जरूरी है, क्यूबिक कैसे पता चलता है? जब उसके आप उसमें आप डिग्री तीन देखते हैं। डिग्री का मतलब क्या होता है? एक्स की हाईएस्ट पावर तीन हो। तो अगर एस एक्स की हाईएस्ट पावर अगर आपको तीन करनी ही है तो आप लोग मुझे एक बात बताइए, एक्स की हाईएस्ट पावर तीन करने के लिए क्या जरूरी है? एक्स का होना जरूर, एक्स के क्यूब का होना जरूरी है। और उसका होना जरूरी कब है? जब इसका हो, जब ये होना कंपलसरी हो, यानी कि ये, यानी कि ये p कभी भी इक्वल टू जीरो नहीं होगा, यानी कि ये वाली चीज हमेशा ऑलवेज सच्ची होगी। ना एस से इतना मतलब है, ना एस से इतना मतलब है, ना आर से, ना क्यू से, लेकिन पी का नॉन इक्वल टू जीरो होना सबसे ज्यादा जरूरी है। पी का नॉन जीरो होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है बच्चों, चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। कहते हैं कि find the number of zeros. Number of zeros बताने हैं इसमें, तो बस एक, एक बार एक्स एक्सिस पे, दो बार, तीन बार, तो कितने हो गए नंबर ऑफ जीरोस बच्चों? डी, तीन ही तो हुए, देखते ही पता चल रहा है। पिछले वाले क्वेश्चन में तो कुछ करना भी पड़ रहा था, इस वाले क्वेश्चन में तो बच्चों कुछ भी नहीं करना पड़ रहा है ना। सो डी इसका आंसर आ रहा है। चलिए बच्चों बढ़े आगे की तरफ। अगला सवाल कहते हैं कि if the path traced by the roller coaster, ठीक है ठीक है ठीक है, find its zeros, zeros find करिए भाई। वो ग्राफ आपको दिखेगा यहाँ पर, और आप लोग यहाँ पर भी देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, एक तो माइनस तीन पर कर रहा है, एक माइनस वन पे कर रहा है और एक दो पे कर रहा है। तो माइनस तीन, माइनस एक और दो कहीं है, ये रहा, इसको बंद करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। माइनस तीन, माइनस एक और दो, इन दोनों जगहों पे मैंने कर दिया इस चीज़ को। तो आई होप आप लोगों को ये वाला सवाल भी बड़े अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। डाउट नाम की तो देखो कहीं पर भी कोई चीज़ नहीं बचनी चाहिए। इसी के साथ बच्चों जो हमें सैंपल पेपर मिला था क्लास टेंथ का Basic Mathematics के लिए, हम लोगों ने मिल करके कर दिया है इसको खत्म। एंड आई होप आप लोगों को हर एक सवाल बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अंडरस्टैंडिंग लेवल तो बिल्कुल एकदम गजब लेवल पे होगा। सो आई होप आपको लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो, इस वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है ना। सो, मिलता हूं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में स्टैंडर्ड मैथ्स के क्वेश्चंस की वीडियो में। उसका सैंपल पेपर भी जल्दी लेकर के आने वाले हैं, तो उसके लिए नोटिफिकेशन चाहिए होगी। सो, जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलता हूं आप सभी लोगों से स्टैंडर्ड मैथ्स के क्वेश्चन पेपर में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना।